हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
हेलो, नमस्कार, जय हिंद। आज का टॉपिक है पाचन तंत्र, digestive system. पाचन तंत्र में भोजन का पाचन किस प्रकार से होता है, कहाँ कहाँ भोजन जाता है, वहाँ पर किस प्रकार से पाचन करता है, कौन से ग्रंथियाँ कौन सा एंजाइम देती हैं जिससे भोजन का पाचन होता है, ब्रेकिंग होता है, या इत्यादि किस प्रकार की physiology इसकी है पाचन की। तो पाचन तंत्र के बारे में अर्थात digestive system के बारे में पढ़ेंगे। पाचन क्या है, सबसे महत्वपूर्ण बात यही है कि पाचन क्या है। तो भोजन के जटिल अणुओं को सरल अणुओं में परिवर्तित करना ही पाचन कहलाता है। भोजन जब हम लोग खाते हैं तो भोजन को बड़े बड़े अणु खाते हैं, बड़े बड़े अणु खाते हैं, उसके बाद दांत के द्वारा उसको पीस कर छोटा छोटा किया जाता है, और भी जब शरीर के अंदर जाता है तो उसे और भी छोटे छोटे टुकड़ों में परिवर्तित कर दिया जाता है। इसे ही पाचन बोलते हैं। यानी कि छोटे छोटे टुकड़ों को सरल अणु बोलेंगे और बड़े बड़े टुकड़ों को जटिल अणु बोलते हैं। तो जटिल अणुओं को सरल अणुओं में परिवर्तित कर देना अर्थात भोजन के बड़े बड़े टुकड़ों को छोटे छोटे टुकड़ों में परिवर्तित कर देना, यही कहलाता है डाइजेशन या पाचन। हम लोग भोजन जब खाते हैं तो भोजन में और भी चीज़ें खाते हैं, लेकिन मुख्य रूप से सीपीएल खाते हैं, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और लिपिड। कई बार बता चुके हैं। कार्बोहाइड्रेट पहले ग्लूकोज में बदलता है, फिर ग्लाइकोजन बदलता है। प्रोटीन पहले पेप्टोन्स में और फिर अमीनो एसिड में चेंज होता है। इसी प्रकार से फैट या लिपिड पहले फैटी एसिड में बदलता है और उसके बाद ग्लिसरॉल में बदलता है। ये आपको याद ही करना पड़ेगा, अन्य कोई विकल्प नहीं है। कार्बोहाइड्रेट पहले ग्लूकोज में फिर ग्लाइकोजन में। तो कार्बोहाइड्रेट को क्या, कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज अथवा ग्लाइकोजन में बदल देना ही पाचन कहलाएगा। प्रोटीन को पेप्टोन्स अथवा अमीनो एसिड में बदल देना पाचन कहलाएगा। और उसी प्रकार से लिपिड, फैट को फैटी एसिड अथवा ग्लिसरॉल में बदल देना पाचन कहलाएगा। मुख्य रूप से पाचन क्या कहलाएगा, ये बीच वाला, यानी कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में बदलना, प्रोटीन को पेप्टोन्स में बदलना, फैटी एसिड को लिपिड या फैट को फैटी एसिड में बदलना, ये पाचन कहलाएगा। इसमें बदला जाता है, इसमें बदल कर उसका तुरंत उपयोग किया जाता है कोशिकाओं के द्वारा तुरंत। भोजन क्यों खाते हैं हम लोग? भोजन खाने का मुख्य कारण यह है कि भोजन को जलाना है। जलाना है मतलब उसका ऑक्सीकरण कराना है। रेस्पिरेटरी सिस्टम हम लोग पढ़ चुके हैं, ऑक्सीकरण करना होता है। और ऑक्सीकरण क्यों करते हैं? क्योंकि हमें ऊर्जा प्राप्त करनी है। मुख्य उद्देश्य ऊर्जा प्राप्त करना है, श्वसन का भी और भोजन का भी। तो श्वसन से ऑक्सीजन लेते हैं और भोजन से ग्लूकोज इत्यादि लेते हैं, उनको जलाते हैं और उससे ऊर्जा मिलती है। ऑक्सीकरण करने से ऊर्जा मिलती है और वही ऊर्जा हम अपने दैनिक जीवन के कार्यों में लेते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट, ग्लूकोज, फिर ग्लाइकोजन, अगर उनसे ऊर्जा प्राप्त करनी हो तो मुख्य रूप से ये उत्तरदायी होते हैं, इससे प्राप्त की जाती है। और उन्हें स्टोर किया करना हो तो इसमें बदल कर स्टोर कर लिया जाता है, क्योंकि हम हमेशा भोजन नहीं खाते रहेंगे ना, उसको स्टोर करने की जरूरत पड़ेगी। और जैसे हम भोजन खाते हैं आठ दस घंटे के बाद, लेकिन कोशिकाओं को तो हर मिनट ज़रूरत पड़ेगी ना भोजन की। तो कोशिकाओं कहाँ से ग्रहण करेंगे? उसे स्टोर कर लेंगे। तो किस फार्म में स्टोर करेंगे? इस फार्म में। और उसकी आवश्यकता को यानी कि उस ऑक्सीकरण किस फार्म में करेगी? तो इस फार्म में करेगी। तो इस फार्म में उसे स्टोर करती हैं, इस फार्म में उसको ऊर्जा प्राप्त करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, पाचन तंत्र, digestive system दो भागों में बांट सकते हैं, पाचन तंत्र के विभिन्न भाग और पाचन की कार्यकी, physiology ऑफ डाइजेशन। पाचन तंत्र के विभिन्न भाग में आएगा आहार नाल। आहार नाल का मतलब भोजन कहाँ से कहाँ तक जाता है, किस प्रकार से, यानी कि भोजन माउथ में जाता है, फिर फेरिंग्स में जाता है, फिर आइसोफेगस में जाता है, भोजन नलिका बोलते हैं जिसे, उसके बाद पेट में जाता है, फिर छोटी आंत में, फिर बड़ी आंत में, इस प्रकार से कहाँ कहाँ जाता है इसके बारे में, यानी उसे मिलाकर आहार नाल बोलेंगे। विभिन्न पाचक ग्रंथियाँ, जब आहार नाल में भोजन जाता है तो कहीं कहीं पर पाचक ग्रंथियां स्थित होती हैं जो एंजाइम रिलीज करती हैं, और एंजाइम ही भोजन के जटिल अणुओं को सरल अणुओं में तोड़ता है, यानी कि बड़े बड़े टुकड़ों को छोटे छोटे टुकड़ों में विभाजित कर देता है, जिसे पाचन पाचन होता है। जिससे पाचन की कार्यकी क्या है, यानी कि पाचन किस प्रकार से होता है, तो सबसे पहले भोजन का अंतर्ग्रहण करते हैं, सबसे पहले भोजन ग्रहण करते हैं, भोजन ग्रहण करने के बाद उसका पाचन होता है, शरीर में जाता है आहार नाल में विभिन्न ग्रंथियों के माध्यम से, यहाँ से उसका पाचन होता है। पाचन के बाद उसका अवशोषण होता है। अवशोषण क्रिया में अवशोषण में क्या होता है उसके बारे में डिटेल्स में देखेंगे। अवशोषण के बाद उसका संगीकरण होता है और उसके बाद मलत्याग के रूप में जो अपचित भोजन होता है उसको बाहर निकाल दिया जाता है शरीर से। तो इन दोनों को डिटेल्स में पढ़ने का प्रयास करेंगे। पहले ये पढ़ते हैं पाचन आहार नाल की संरचना एवं विभिन्न पाचक ग्रंथियां। आहार नाल की संरचना, भोजन पहले कहाँ जाएगा? पहले मुख में जाएगा, जिसे ओरल कैविटी बोलेंगे। ओरल कैविटी या मुख में मुख गुहा, यहाँ पर हमें दो चीज़ें मिलेगी, एक मिलेगा दांत और एक मिलेगा जिह्वा, जीभ। तो दांत और जीभ के बारे में पढ़ना है। और यहीं पर हमें एक ग्रंथि मिलेगी, लार ग्रंथियां, लार ग्रंथियां, सलाइवरी ग्लैंड्स। उसके बाद भोजन मुख गुहा के बाद कहाँ जाएगा? ग्रसनी में जाएगा, फेरिंग्स। फेरिंग्स को हम लोग रेस्पिरेटरी सिस्टम में भी थोड़ा बहुत पढ़े थे, जहाँ विंड पाइप और फूड पाइप एक दूसरे से मिलते हैं उसे फेरिंग्स बोलते हैं, उसके वहाँ पर पढ़े थे। तो फूड पाइप और विंड पाइप जहाँ एक दूसरे को क्रॉस करते हैं उसी क्षेत्र को फेरिंग्स बोलते हैं। उसके बाद फेरिंग्स ग्रसनी के बाद ग्रसिका में जाएगा, जिसे आइसोफेगस बोलते हैं। ये क्या होती है? दस बारह इंच की पतली लंबी नलिका होती है, जिसके ये यहाँ से लेकर और पेट तक एक नलिका होती है, जिसके माध्यम से भोजन पेट तक पहुंचाया जाता है।
अमाशय, स्टमक। स्टमक में हमें एक ग्रंथि, दो ग्रंथियां मिलेंगी। स्टमक में हमें दो ग्रंथियां मिलेंगी, एक यकृत और एक जठर। अमाशय ग्रंथि गैस्ट्रिक ग्लैंड्स, यकृत और लीवर, और जठर ग्रंथि गैस्ट्रिक ग्लैंड्स, ये दो ग्रंथियां हमें अमाशय में मिलेगी। उसके बाद अमाशय के बाद भोजन जाएगा छोटी आंत, स्मॉल इंटेस्टाइन में। छोटी आंत को तीन भागों में बांट लेंगे हम, ड्यूडेनम, जेजुनम और ileum. D J E, D J E, D J, D J E, इस प्रकार से याद कर सकते हैं। तो ड्यूडेनम, जेजुनम, इलियम। ड्यूडेनम को ग्रहणी कहते हैं। ग्रहणी क्यों कहते हैं? क्योंकि अमाशय से भोजन ग्रहण करता है। ये छोटी आंत के भाग है ना, तो छोटी आंत में सबसे पहले कौन है? ड्यूडेनम। तो किससे जुड़ा होगा? अमाशय से जुड़ा होगा, क्योंकि अमाशय से ही भोजन आ रहा है, तो अमाशय से भोजन को ग्रहण करता है, इसलिए ग्रहणी बोलते हैं। मध्यांत्र, ये मध्य में स्थित है, ड्यूडेनम और इलियम के बीच में स्थित है, इसलिए इसे मध्यांत्र बोलते हैं। और इसके बाद शोषांत्र, यहाँ पर भोजन का पाचन पूर्ण होता है, जो पाचन जो पाचन क्रिया में शेष रह जाता है, शेष रहने का मतलब जिसका पाचन पूर्ण नहीं हो पाता है, तो जो शेष रहता है उसको शोषांत्र के द्वारा सीकम के पास भेज दिया जाता है, तो इसलिए शोषांत्र बोलते हैं। यहाँ पर यानी कि छोटी आंत की बात हम लोग कर रहे हैं, तो छोटी आंत में एक ग्रंथि मिलेगी हमें, अग्नाशय ग्रंथि, पेंक्रियाज ग्लैंड्स। उसके बाद छोटी आंत के बाद बड़ी आंत में भोजन चला जाएगा, और बड़ी आंत में क्या होगा? बड़ी आंत को तीन भागों में बांटेंगे, सीकम, कोलोन और रेक्टम। सीकम, कोलोन और रेक्टम। सुकम को, सीकम को उंडुक, कोलोन को बृहदांत्र और रेक्टम को मलाशय बोलते हैं। बृहदांत्र का मतलब कि सबसे बड़ा भाग होता है, बृहद का मतलब बड़ा होता है ना, आंत्र का मतलब आंत, तो बड़ी आंत का सबसे बड़ा भाग बृहदांत है, यानी कि कोलोन को बृहदांत बोलते हैं, ये सबसे बड़ा भाग होता है, और सीकम सबसे छोटा भाग होता है। तो उसके बाद बड़ी आंत के बाद गुदा, एनस के माध्यम से अपचित भोजन को शरीर से बाहर मल के रूप में त्याग दिया जाएगा। तो ये है पांच आहार नाल की विभिन्न संरचना है। इस हिसाब से इस चैप्टर को पढ़ना है, पढ़ते हैं। इससे पहले पढ़ने से पहले आपको ये चीज़ दिखा दें, हम अंतःस्रावी तंत्र में इस चीज़ को पढ़ चुके हैं, इंडोक्राइन सिस्टम में। इंडोक्राइन सिस्टम में बताए थे कि ग्रंथियां दो प्रकार की होती है, एक अंतःस्रावी ग्रंथियां, एक बहिःस्रावी ग्रंथियां। अंतःस्रावी ग्रंथियां इनसे हार्मोन्स रिलीज होता है, इनसे हार्मोन्स बनता है, और बहिःस्रावी ग्रंथियों से या तो एंजाइम बनता है या तो रस बनता है, जूस, जूस को रस बोलते हैं। तो या तो एंजाइम बनता है या तो जूस बनता है। यहाँ से बहिःस्रावी ग्रंथियों से या तो एंजाइम बनता है या तो जूस बनता है। अंतःस्रावी ग्रंथियों से हार्मोन्स बनता है। तो एंडोक्राइन सिस्टम में पूरी अंतःग्रावी, सभी अंतःग्रावी तंत्रियों को, अंतःग्रावी ग्रंथियों को पढ़ चुके थे हार्मोन्स के बारे में।
उसके बाद बहिस्रावी ग्रंथियां के बारे में हमने बताया था कि इन्हें पाचक ग्रंथियां बोलते हैं, क्योंकि ये पाचन सिस्टम आएगा, digestive system आएगा तो अपने आप ही आ जाएंगे। ये पाचन में सहायता करती है, इसलिए पाचन ग्रंथियां बोलते हैं। वहाँ ये बताया था हमने, लेकिन यहाँ थोड़ा सा हम बता दें क्योंकि वहाँ हमें इनसे मतलब नहीं था, इसलिए इनको साइड करके हम आगे बढ़े। अब इन्हीं से, अब इन्हीं से मतलब है पाचन तंत्र में। तो बहिस्रावी ग्रंथियों को पुनः दो भागों में बांटते हैं। बहिस्रावी ग्रंथियां कौन सी हैं? जो एंजाइम अथवा जूस रिलीज करती हैं, उन्हें बहिस्रावी ग्रंथियां बोलते हैं। तो जो एंजाइम रिलीज करती हैं, एंजाइम, ये ग्रंथियां जो है अभी हमने देखा था ना, ये लारी ग्रंथियां मुंह मुंह में मिली थी, यकृत और अग्नाशय पेट में मिली थी, ये दोनों ग्रंथियां, अग्नाशय ग्रंथि छोटी आंत में मिली थी, अभी हमने पिछले स्लाइड में देखा। तो ये सभी ग्रंथियां क्या रिलीज करती हैं? एंजाइम बनाती हैं, एंजाइम रिलीज करती हैं, इसलिए इन्हें पाचक ग्रंथियां बोलते हैं, पाचक ग्रंथियां, क्योंकि एंजाइम पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। एंजाइम भोजन के जटिल अणुओं को तोड़कर सरल अणुओं में परिवर्तित करता है, इसलिए एंजाइम की सहायता से ही पाचन होता है ना। तो इन यहाँ से एंजाइम रिलीज होता है, इसलिए इन्हें पाचक ग्रंथियां बोलते हैं। और ये तीन ग्रंथियां जो हैं, ये तीन ग्रंथियां जो आप देख रहे हैं, यहाँ से जूस रिलीज होता है, जूस, इसलिए इसे यहाँ से जूस रिलीज होता है, इसलिए इसे प्रतिरक्षी ग्रंथियां बोलते हैं। प्रतिरक्षी, प्रतिरक्षा तंत्र, इम्यून सिस्टम हम लोग पढ़ चुके हैं, और वहां पर देखे थे कि वहां पर तीन डिफेंस ऑफ सिस्टम पढ़े थे, first first line of defence, second line of defence और थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस, तीन लाइन ऑफ डिफेंस पढ़े थे प्रतिरक्षा तंत्र में। तो प्रतिरक्षा तंत्र फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस को यहीं पढ़े थे कि वहां पर फिजिकल बैरियर क्रिएट किया जाता है। फिजिकल बैरियर, वहां पर आंसू के बारे में पढ़े थे। आंसू, जब कोई पैथोजेंस आंख से अंदर बॉडी के अंदर प्रवेश करने की कोशिश करता है तो यहाँ पर आंख में उपस्थित होती हैं लैक्राइमल ग्लैंड्स, आंसू ग्रंथियां, और ये आंसू रिलीज करती है और आंखों से आंसू आ जाता है, आंखों से आंसू हो जाता है तो पैथोजेंस को बाहर कर देता है, बाहर कर बाहर लेके चला जाता है, एक फिजिकल बैरियर क्रिएट करती है। उसी प्रकार से पसीना ग्रंथियां होती हैं। अगर कोई पैथोजेंस त्वचा के माध्यम से शरीर के में अंदर प्रवेश करना चाहता है, त्वचा में छोटी छोटी छिद्र होते हैं ना, तो उन छोटे छोटे छिद्रों के माध्यम से प्रवेश करना चाहता है तो यहाँ से स्वेटिंग ग्लैंड्स एक्टिवेट हो जाती है और वो पसी, पसीना रिलीज करती हैं और पसीना के माध्यम से बहकर बाहर चला जाता है और जो त्वचा हो छोटे छोटे छिद्र होते हैं उसको भर देती हैं, तो वहाँ से पैथोजेंस नहीं जा पाता है, पैथोजन शरीर से बाहर चला जाता है। तो इन्हें प्रतिरक्षीय ग्रंथि, स्तन ग्रंथियां ऐसे कुछ कार्य नहीं करती है, स्तन ग्रंथियां दूध रिलीज करती हैं और ये अपनी अगली संतान की पोषण का कार्य करती है स्तन ग्रंथियां, क्योंकि अपने बच्चे को दूध पिलाने के लिए दूध रिलीज करती हैं ये। तो इन तीन ग्रंथि, ये ग्रंथियां मुख्य रूप से प्रतिरक्षा में सहायक होती हैं, इसलिए इन्हें प्रतिरक्षी ग्रंथियां बोलते हैं। और ये ग्रंथियां जो हैं एंजाइम बनाती है, इसीलिए इन्हें पाचक ग्रंथियां बोलते हैं। और इन सभी को मिलाकर बहिस्रावी ग्रंथि बोलते हैं, क्योंकि बहिस्रावी ग्रंथियां उन्हें ही बोलते हैं जो या तो एंजाइम बनाए या तो जूस बनाए, और अगर हार्मोन्स बनाएंगे तो अंतःस्रावी ग्रंथियां बोलेंगे। इस बात को आप लोग समझ गए होंगे। ये बात वहां भी बताए थे, यहाँ थोड़े डिटेल्स में बता दिए। ये आपको सामने दिख रहा है आगे आहार नाल, अभी हमने जो समझाया पिछले स्लाइड में आहार नाल, ये मुख है, मुख मुंह है, मुंह में यहाँ पर ग्रसनी है, ये ग्रसनी आपको दिख रहा है। उसके बाद ये ग्रास नली है, जहाँ से भोजन यहाँ से यहाँ पेट में जाएगा। वहाँ पर ये पेट है, ये वाला पेट है, यह यकृत ग्रंथि है, ये अग्नाशय ग्रंथि है। उसके बाद ये छोटी आंत है, ये वाली, और ये हरे वाली ये बड़ी आंत है, ये गुदा है। इस प्रकार से अलग अलग आप अभी देखेंगे इसको। सबसे पहले पढ़ते हैं मुख गुहा, ओरल कैविटी। मुख गुहा, ओरल कैविटी। भोजन, मुख से भोजन को ग्रहण किया जाता है, ये तो सबको पता है कि मुख से भोजन को ग्रहण किया जाता है, कोई और कहीं से करता होगा तो मुझे नहीं पता। भोजन का आंतरिक पाचन और रासायनिक पाचन, यहाँ पर दोनों प्रकार से पाचन होता है मुख में, यांत्रिक पाचन भी और रासायनिक पाचन। यांत्रिक पाचन को भौतिक पाचन भी बोल सकते हैं, भौतिक पाचन। दरअसल भौतिक क्रिया और रासायनिक क्रिया ये इसे बोलते हैं जहां पर कोई रिएक्शन नहीं होता है, कोई नया पदार्थ नहीं बनता, उसे भौतिक क्रिया बोलते हैं। और जहां पर नया पदार्थ बनता है, दो पदार्थ मिलकर एक नया पदार्थ बनाते हैं, वहां वहां पर रासायनिक क्रिया बोलते हैं। इसे केमिस्ट्री में आप लोग जान पढ़े होंगे। तो यांत्रिक पाचन अथवा भौतिक पाचन वहां बोलेंगे जहां पर कोई नया पदार्थ नहीं बनेगा, तो यहाँ पर कोई रिएक्शन नहीं होगा। तो जीभ और दांत ये दोनों मिलकर क्या करते हैं, दांत भोजन को चबा चबा कर छोटा करता है, छोटे छोटे अणुओं में बदलता है और उसमें दांत सहायता करता है। जो भी भोजन का अणु दांत से दूर जाता है तो जीभ उसे लपेट कर लाकर दांत के पास लाता है, बस साला कहाँ जा रहा है, चल वहां पर छोटे छोटे हो जा, तो छोटे छोटे अणुओं में तोड़ देता है। तो इसलिए इन्हें पाचन, यांत्रिक पाचन अथवा भौतिक पाचन कहाँ होता है, जीभ एवं दांत की सहायता से होता है। उसके बाद रासायनिक पाचन, हमने कहा कि मुख गुहा में ही लार ग्रंथियां होती हैं और लार ग्रंथियां, लार ग्रंथियां ये एंजाइम्स रिलीज करती हैं, वहां पर भोजन को छोटे छोटे जटिल अणुओं को सरल अणुओं में तोड़ा जाता है, तो लार ग्रंथियों की सहायता से भी यहाँ पाचन होता है। जीभ, टंग का इसका स्वाद ग्रहण करना, बोलना, मुख गुहा को गति देना, भोजन को लार में मिलाना इत्यादि। तो जीभ का कार्य क्या है, स्वाद ग्रहण करना, स्वाद ग्रहण जीभ से ही करते हैं। बोलने में सहायता, हमने पीछे बता चुके हैं, रेस्पिरेटरी सिस्टम में बताए थे आपको कि बोलने का कार्य, आवाज कहाँ से निकलती है, कंठ से निकलती है। आवाज ध्वनि यंत्र, स्वर बॉक्स, स्वर बॉक्स से।
ध्वनि यंत्र से निकलती है, यानी कि ध्वनि वहाँ से निकलती है कंठ से, लेकिन बोलने में सहायता करने का कार्य जीभ करता है, क्योंकि जीभ एक मस्कुलर ऑर्गन्स है। मुख गुहा में भोजन को गति देना, यानी कि भोजन अगर भागेगा तो पकड़कर दांत के पास ले जाएगा, और जब पीस लिया जाएगा तो पीछे कर देगा। तो ये जीभ का कार्य है। तो मुख गुहा में भोजन को गति देना ही कार्य है। भोजन को लार से मिलाना, क्योंकि लार में स्लाइमरी सलाइवरी एमाइलेज होता है, टाइलिन एमाइलेज होता है, एंजाइम होता है। एंजाइम जटिल अणुओं को सरल अणुओं में तोड़ता है, भोजन में यानी कि पाचन में सहायता करता है, पाचन करता है। तो ये क्या करेगा, जीभ क्या करेगा, लार से मिला देगा। यह एक संवेदी अंग है, जीभ एक संवेदी अंग है। दरअसल आंख, कान, नाक, जीभ, त्वचा को संवेदी अंग बोलते हैं। आंख, कान, नाक, जीभ और त्वचा, पांच संवेदी अंग होते हैं शरीर में। हमारे शरीर में पांच संवेदी अंग है, आंख, कान, नाक, जीभ, त्वचा। संवेदी अंग ऐसे अंगों को बोलते हैं जो बिना किसी चीज को स्पर्श के, टच किए उसकी प्रकृति के बारे में बता सकते हैं, उन्हें ही संवेदी अंग कहते हैं। जैसे आप कहीं जा रहे हैं, मार्केट और कट कहीं भी जा रहे हैं, आपको एक सुंदर सी कन्या दिखी है, यहाँ आप देख सकते हैं, तो आपको ये क्या उसको टच करना पड़ा क्या? देखने के लिए टच तो नहीं करना पड़ा ना। आपको ये सुंदर सी कन्या दिखी, आपका जी ललचाया, यानी कि आंख से आपने देखा, आपको टच नहीं करना पड़ा, यानी कि दूर से आपने देखा तो आंख क्या हो गया, दूर से ही देख ले रहा है, अपना काम दूर से ही कर ले रहा है, तो इसलिए आंख एक क्या है, संवेदी अंग है। उसके बाद उधर गए, उसके पास गए और कुछ बोलने का प्रयास किए, सोचे कि कुछ थोड़ा सा बोले तो पट उठ जाए तो मज़ा आ जाए, तो इस इसलिए आपने कोशिश की, थोड़ा बोलने की कोशिश की, हेलो हाय किए, तो उसने हेलो हाय बोली, और हेलो हाय बोली तो मीठी सी आवाज़ आपके कानों में गूंज पड़ी। तो मीठी सी आवाज़ जो आपके कानों में गूंज पड़ी, तो क्या उस आवाज़ को सुनने के लिए उसको टच करना पड़ा क्या? दूर से ही गूंज पड़ी ना, तो दूर से ही आपने सुन लिया। तो कान क्या है, एक संवेदी अंग है, अपना कार्य दूर से ही कर रहा है, इसलिए संवेदी अंग है। नाक, उसके बाद उसके बाद आपने उसको इम्प्रेस करने की कोशिश की, और इम्प्रेस करने की कोशिश, उसने अभी इम्प्रेस की, अपना आंचल उसने उड़ाया, और आंचल उड़ाया तो इत्र की खुशबू आई, परफ्यूम लगाई थी, परफ्यूम की खुशबू आई, और परफ्यूम की खुशबू नाक ने दूर से ही ग्रहण कर लिया। तो परफ्यूम की खुशबू लेने के लिए क्या आपको उसे टच करना पड़ा क्या? नहीं, थोड़ी दूरी पर से, दूर से ही आपको खुशबू मिल गई परफ्यूम्स की। तो नाक क्या है, परफ्यूम्स की खुशबू किसने ग्रहण किया? नाक ने। तो नाक क्या है, संवेदी अंग हो गया। उसी प्रकार से जीभ, सपोज करें, उसके बाद उसके बाद उसने बुलाया, आपको डाइट पे बुलाया, खाने खाने के लिए बुलाया, दोस्ती वोस्ती हो गई, खाना वाना खाने के लिए बुलाया और पिज्ज़ा ऑर्डर किए। गरम गरम पिज्ज़ा आया, गरम गरम पिज्ज़ा आया तो आपने पिज्जे को अपने मुंह में तो रखा लेकिन जीभ पर अभी नहीं गया। जो ही मुंह में रखा आपने, उससे क्यों गर्म था तो उससे भाप निकल रहा था और भाप निकल रहा था उसने वो भाप जीभ पर गया, जीभ पर उपस्थित कलिकाओं के पास गया और कलिकाएं स्वाद ग्रहण कर ली, यानी कि दूर से ही स्वाद ग्रहण कर ली। तो जीभ क्या है, एक संवेदी अंग है। इसीलिए आदमी कहता है ना कि गर्म भोजन खाओ तो अच्छा लगता है, क्योंकि गर्म भोजन में भाप रहता है और वो भाप उड़कर जो है कि पूरे मुंह में फैलकर जीभ के सभी कलिकाओं तक पहुंच जाता है और स्वाद ग्रहण अच्छे से हो जाता है। वहीं ठंडा हो जाता है तो स्वाद का पता नहीं चलता अच्छे से। इसलिए जीभ क्या है, एक संवेदी अंग हो गया। उसके बाद आपको पाँच बजे का टाइम मिला, पाँच बजे का टाइम आपने दी कि पाँच बजे शाम को आना, शाम को dron gs research center के बाहर मिलेंगे। उसके बाद शाम को पाँच बजे आप गए, आपके अंदर चुलबुली मची हुई थी, आप दो बजे ही निकल गए और दो बजे निकले तो उस समय तो धूप थी, आप जैकेट वैकेट नहीं पहने, धूप थी और धूप थी, जैकेट वैकेट नहीं पहने। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, धीरे धीरे साढ़े चार पाँच बजा और जब साढ़े चार पाँच बजा तो ठंड का समय हुआ और ठंड का समय ठंड लगने लगी आपको और सब ठंड लगने लगी तो तब तक आपके घर पे से कोई आया और आपके पीछे से ही आपके मंडीबल पर चप्पल पड़ा के भाग, जल्दी से ठंड लग रही है, तुमको ठंड लग जाएगी, और आप भी ठंड लग रही है तो भाग गए तुरंत, सोचे कि ये सब काम बाद में होता रहेगा, तो आप तुरंत भागे। तो आपको ठंड कैसे लग रही थी? त्वचा ने ठंड प्राप्त किया था, त्वचा इसको ग्रहण किया था। इस ठंड लगने के लिए क्या किसी को टच करना पड़ा? नहीं, वातावरण से ही प्राप्त हो गई, तो वातावरण से प्राप्त हो गई दूर से, तो त्वचा भी कैसा अंग हो गया, एक संवेदी अंग है। तो इस प्रकार से हमारे शरीर में पांच संवेदी अंग होते हैं, आंख, कान, नाक, जीभ, त्वचा, जो वातावरण से ही संवेदनाओं को ग्रहण कर लेते हैं। पेपिला, पेपिला दरअसल जीभ में हम लोग जीभ को पढ़ रहे हैं और जीभ में बहुत सारे कलिकाएं होती हैं, अभी हम लोग देखेंगे नेक्स्ट स्लाइड में। तो इसमें से सर्वाधिक संख्या में जो पेपिला होती है उसे बोलते हैं फिलीफॉर्म। इस स्वाद कलिकाएं इस पर नहीं पाई जाती हैं, फिलीफॉर्म पर स्वाद कलिकाएं नहीं पाई जाती हैं। स्वाद कलिकाएं अनुपस्थित होती नहीं होती है, इसीलिए बोल रहा है कि फिली, फिल मतलब फिल करो, उसको फिल करो, फार्म, फार्म को फिल करो। तो फिलीफॉर्म पेपिला ये सर्वाधिक संख्या में होती है, इसीलिए तो फार्म फिल करते करते बहुत समय गुजर जाता है ना, सर्वाधिक बहुत सारी संख्या में फार्म फिल करना पड़ता है, क्योंकि जब तक नौकरी नहीं मिलेगी फॉर्म फिल करना पड़ता है। तो फिलीफॉर्म पेपिला जो है इस पर स्वाद कलिकाएं अनुपस्थित होती नहीं होती है। सर्वाधिक संख्या में पेपिला अगर पूछा जाता है तो आप फिलीफॉर्म पेपिला ही बताएंगे, अगर पूछा भी जाता है। सबसे कम संख्या में फोलिएट पेपिला होती है, फोलिएट पेपिला सबसे कम संख्या में होती है। देखते हैं जीभ का, ये आप देख सकते हैं जीभ, यहाँ पर यहाँ से बिटर कड़वा स्वाद मिलता है जीभ के पिछला भाग से, और सबसे आगे वाले भाग से यहाँ से मीठा स्वाद मिलता है।
साइड वाले भाग से यहाँ से नमकीन स्वाद मिलता है और इधर भी साइड वाले भाग से नमकीन स्वाद मिलता है। यहाँ से खट्टा स्वाद मिलता है और यहाँ से भी खट्टा स्वाद मिलता है। यहाँ पर कलिकाएं उपस्थित होती है। आप ये देख रहे हैं कलिकाएं उपस्थित होती है। कलिकाएं का मतलब कुछ कोशिकाएं होती है जो अपना कार्य करती हैं, विशेष प्रकार का कार्य करती है, उन्हें कलिकाएं बोलते हैं। सरकमवेलेट पेपिला, सरकम, सरकम मतलब सर्कुलर, सर्कुलर से सरकम बना है मतलब गोलाकार। तो ये गोलाकार टाइप का ये बना रहे हैं ना इस प्रकार से, ये आएगा तो ऐसे गोलाकार हो जाएगा। तो अर्ध गोला तो बना ही रही है, तो सरकम गोलाकार बना रही है, इसलिए सरकम वेलेट पेपिला इसे बोलते हैं, जो यहाँ पर उपस्थित होती हैं। उसके बाद फोलिएट पेपिला, ये है फोलिएट पेपिला, ये इधर भी ये फोलिएट पेपिला है। ये पेपिला सर्वाधिक कम संख्या में होती है, अभी हमने बताया फोलिएट पेपिला सर्वाधिक कम संख्या में होती है, ये दोनों साइड में होती है। उसके बाद हमने बताया था कि फिलीफॉर्म पेपिला, फार्म बहुत ज़्यादा भरना पड़ता है तभी नौकरी मिलती है, तो फिलीफॉर्म पेपिला जो है आज सर्वाधिक संख्या में होता है। ये यहाँ पर छोटे छोटे कण आपको दिख रहा होगा, अगर आप ब्राइटनेस अच्छे, रेजुलेशन अच्छा करके देखेंगे तो दिखेगा, वरना दिखेगा भी नहीं। इतने छोटे छोटे होते हैं, हालांकि मैंने जूम करके लगाने की कोशिश किया है। ये जो होते हैं इन्हें बोलते हैं फिलीफॉर्म पेपिला। और ये वाला आपको जो दिख रहा है बड़ा बड़ा, ये वाला, ये सब, ये होता है फंगीफॉर्म पेपिला। तो ये प्रमुख पेपिला होते हैं जीभ पर, इन्हें याद करना होगा आपको। सबसे छोटा कौन होता है, सबसे बड़ा याद करना। उसके बाद मुख्य गुहा में हमें मिलेगा दांत। मनुष्य द्विबार दंती डायोफायोडेंट होता है, विषमदंती होता है, हेटेरोडेंट होता है और कोष्ठदंती होता है, थेकोडेंट होता है। द्विबार दंती का मतलब कि मनुष्य में दो बार दांत आते हैं, जीवन में दो बार दांत, जीवन दो प्रकार के दांत है, दो बार दांत आते हैं, इसलिए इसे द्विबार दंती बोलते हैं। विषमदंती का मतलब कि विभिन्न प्रकार के दांत होते हैं। अभी हम देख लेंगे चार, चार प्रकार के दांत होते हैं, तो इसलिए कई प्रकार के दांत होते हैं, इसलिए विषमदंती बोलते हैं। कोष्ठक दंती का मतलब कि मनुष्य के जो दांत एक चेम्बर में लगे रहते हैं, कोष्ठक में लगे रहते हैं, जिन्हें जबड़ा बोलते हैं, जबड़ों में लगे रहते हैं, तो इसलिए इन्हें कोष्ठक दंती बोलते हैं। और जबड़ा ऐसे होता है तो कोष्ठक के प्रकार का होता भी है जबड़ा ना। दांत चार प्रकार के होते हैं, कृंतक, रदनक, अग्रचवर्णक, चवर्णक। कृंतक मतलब इंसाइजर बोलते हैं इंग्लिश में, और इंसाइजर का मतलब कैंची होता है, कैंची। और कैंची क्या करता है, कुतरने का कार्य करता है। तो इसका कार्य इंसाइजर का क्या कार्य है, कुतरना। इनसा-, इनकी संख्या आठ होती है, संख्या भी याद करा देंगे, एक फार्मूला होता है संख्या का। रदनक कैनाइन, इनकी संख्या चार होती है, ये चीर फाड़ करने का कार्य करते हैं। रदनक चीर फाड़ कार्य करने कर, आपको कहीं चीर लग गया, कुछ फट गया आपका, तो आप रोने लग रहेंगे ना, तो इसलिए रदनक जो है चीर फाड़ का कार्य करता है। अग्रचवर्णक प्रीमोलर, आठ संख्या होती है इनकी। भोजन एवं पी-, को पीसना एवं चबाने का कार्य करते हैं अग्रचवर्णक।
और चवर्णक मतलब चबाना, चवर्ण मतलब चबाना, तो अग्र चवर्णक जो आगे ये भी चवर्णक, ये भी चवर्णक, ये भी चबाने का कार्य, ये भी कार्य करेगा, लेकिन अग्र चवर्णक है तो यहीं चबाएगा और पीछे का, और ये चवर्णक है तो ये भोजन को मिक्स करेगा, चबाए भोजन को। इनकी संख्या बारह होती है। दोनों जबड़ों के दोनों तरफ के अंतिम चवर्णक अक्ल के दांत होते हैं। चवर्णक बारह होते हैं, सबसे अंत में होते हैं चवर्णक। तो दोनों जबड़ों के, यानी कि एक राइट साइड एक लेफ्ट साइड, और ऊपर भी एक राइट राइट साइड एक लेफ्ट साइड, कितने हो गए? एक इधर एक इधर दो, ऊपर भी एक इधर एक इधर दो, तो चार हो गए। तो चार दांत अक्ल के दांत होते हैं। अक्ल के दांत अलग नहीं होते हैं, विजडम टूथ। ये चवर्णक प्रकार के होते हैं। तो आपसे यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि अक्ल के दांत किस प्रकार के दांत होते हैं, तो आप बताएंगे मोलर, चवर्णक प्रकार के होते हैं। ये ये जो बारह है ना, इन्हीं में ये भी है, अलग से नहीं है। अक्ल का दांत नहीं, विजडम टीथ बोलते हैं, लेकिन विजडम का मतलब बुद्धिमत्ता होता है, लेकिन बुद्धिमत्ता से इसका कोई संबंध नहीं है। ये बहुत लेट में आते हैं दांत, इसलिए इन्हें विजडम टीथ कहा जाता है, लेकिन फिर भी बुद्धिमत्ता से डायरेक्ट कोई संबंध इनका नहीं। इनेमल मानव शरीर का सबसे कठोर ऊतक होता है, दांत इन्हीं से बना होता है। और दांत बहुत कठोर होता है ना, तो दांत इनेमल से बना होता है, इसलिए मानव शरीर का सबसे कठोर ऊतक इनामेल होता है। यहाँ दांत आप देख रहे हैं, दांत, दांत की संरचना जिस प्रकार से नीचे संरचना संरचना होती है दांत की, सेम टू सेम ऊपर भी होती है। कैसे? ये चार दांत आप, एक दो तीन चार, चार दांत आप देख रहे हैं, इनसे इन्हें इंसीजर बोलते हैं, जो कुतरने का कार्य करते हैं। इंसीजर का मतलब होता है कैंची, और कैंची कुतरने का कार्य करता है, तो ये कुतरने का कार्य करते हैं। सामने के चार दांत आप जो देखेंगे, देखते देखेंगे आपको ऊपर भी और नीचे भी, तो वो चार ऊपर चार नीचे, तो ये इंसीजर इन्हें बोलते हैं। उसके बाद एक इधर और एक इधर, इंसीजर के बाद एक इधर और एक इधर जो दांत आपको मिलेंगे, चार के बाद एक इधर एक इधर मिलेंगे, उसे बोलेंगे केनाइन, उसके बोलेंगे केनाइन, रदनक। आप एक धागा ले लीजिए और धागा जैसे सुई में जो धागा डाला जाता है ना, उस प्रकार का एक पतला सा धागा ले लेंगे और धागे को जब काटेंगे सुई में डालने के लिए, तो जिस दांत से आप काटेंगे, यहाँ से काटेंगे या इस साइड से काटेंगे, तो जिस दांत से आप काटेंगे वही होता है केनाइन, रदनक होता है। ये, ये पतीला पतला नुकीला होता है, एक इधर होता है एक इधर होता है, बीच में यहाँ से ही, और ऐसा ही एक इधर भी होता है ऊपर से भी। अगर यही दांत बड़े बड़े हो जाएं तो <laughs> आपको राक्षस जैसे दांत देख, दिखेंगे। तो उसके बाद प्रीमोलर, इस केनाइन के बाद प्रीमोलर आते हैं और उसके बाद मोलर आते हैं। प्रीमोलर की संख्या कितनी होती है?
प्रीमोलर की संख्या आठ होती है और मोलर की संख्या बारह होती है। इसके बाद के नाइन के बाद प्रीमोलर पहले आएँगे, आठ हो जाएँगे, दो इधर दो इधर, चार, उसके बाद दो इधर दो इधर दो इधर, चार इधर, तो आठ हो गए। उसके बाद इसके बाद जो मिलेंगे मोलर मिलेंगे, और मोलर बत्तीस साल तक जमते रहते हैं, तीस बत्तीस साल तक मोलर जमते रहते हैं। प्राथमिक दांत दूध के दांत, प्राइमरी टीथ, ये लगभग पाँच से छः माह की आयु से दांत आने लगते हैं तथा बारह वर्ष की आयु तक टूट जाते हैं। ये प्राथमिक दांत ये छोटे आकार के होते हैं, क्योंकि छोटे बच्चों में बारह वर्ष के बच्चे छोटे बच्चे होते हैं तो छोटे आकार के होते हैं और अधिक सफ़ेद युक्त होते हैं। वो दातुन नहीं भी करते हैं अगर तो भी उनका काम चलता है, क्योंकि उनका सफ़ेद युक्त दांत होता है, क्योंकि दूध का दांत होता है वो। इनकी संख्या बीस होती है, उनका सूत्र इक्कीस तीस है। अभी इसके बारे में स्टडी कर रहे हैं, बता रहे हैं। अस्थाई दांत, ये दांत पाँच छः वर्ष की उम्र से आने लगते हैं तथा सत्ताईस वर्ष की उम्र तक पूरी तरह से आ जाते हैं, लेकिन जो चवर्णक प्रकार के होते हैं वो बत्तीस साल तेईस तक तक आता है। ये सबसे बड़े आकार के तथा कम सफ़ेद युक्त होते हैं। ये बड़े आकार के होते हैं क्योंकि बड़े बच्चों में आ रहे हैं, अब बड़े लोग वयस्क में आ रहे हैं, और सबसे कम सफ़ेद युक्त यानी कम सफ़ेद युक्त होते हैं क्योंकि ये जो होते हैं प्राइमरी टीथ दूध के दांत, ये अधिक सफ़ेदी वाले होते हैं और ये कम सफ़ेदी वाले होते हैं। दूध दूध सफ़ेद होता है ना, तो दूध के साथ दांत अधिक सफ़ेदी वाले होते हैं। इनकी संख्या यानी कि अस्थायी दांत की संख्या बत्तीस होती है, तो आप जानते हैं, और उनका सूत्र इक्कीस तेईस है। सूत्र इक्कीस तेईस का मतलब यह है कि एक two plus one plus two plus three जोड़ेंगे तो दो एक तीन दो पाँच तीन आठ होगा, आठ। अब हमारे पास दांत कितने होते हैं? बत्तीस होते हैं, तो आठ चौके बत्तीस, चार आया, एक का मतलब चार आया यहाँ से, तो इसकी संख्या कितनी हो जाएगी? चार दुना के आठ, इसकी संख्या चार एकम चार, इसकी संख्या चार दुना के आठ और इसकी संख्या चार तिया बारह। यानी कि ये जो थे ये जो थे कृंतक, रदनक, अग्रचवर्णक और चवर्णक, इनकी संख्या हमें निकल के मिल गई। कृंतक, रदनक, अग्रचवर्णक और चवर्णक, इनकी संख्या हमें मिल गई। कृंतक आठ, अग्रचवर रदनक चार, अग्रचवर्णक आठ और चवर्णक बारह। इसी प्रकार से दूध के दांतों में अथवा प्राथमिक दांतों में भी निकाल सकते हैं। दो एक तीन और जीरो, तीन जीरो तीन ही हुआ और दो पाँच, पाँच आया, और इनकी संख्या कितनी होती है? बीस। तो पाँच चौके बीस, यहाँ भी एक का मतलब चार ही मिला, एक का मतलब चार, तो दो का मतलब आठ, एक का मतलब चार और जीरो का मतलब तो जीरो ही होगा। जीरो, चार में जीरो से किसी संख्या गुणा करेंगे तो जीरो हो जाएगा और इसका मतलब आठ, चार दूना के आठ। तो कृंतक कितने होते हैं दूध के दांत में? आठ होते हैं। यहाँ भी कृंतक आठ ही होते हैं, यानी कि सबसे पहले बच्चे में कृंतक प्रकार के दांत ही उगते हैं, इसका मतलब ये हुआ क्योंकि दोनों की संख्या समान है। उसके बाद रदनक चार होते हैं, यहाँ भी रदनक चार ही थे। तो उसके बाद रदनक आते हैं, और यहाँ पर अग्रचवर्णक जीरो, यानी कि प्राथमिक दांत तथा दूध के दांत में अग्रचवर्णक दांत नहीं मिलते हैं, ये जीरो होते हैं और चवर्णक आठ होते हैं। तो आप इसके बारे में ध्यान करें कौन सा जीरो होता है, अग्रचवर्णक प्रकार वाला। लारी ग्रंथि, हम लोग देखे थे कि मुख गुहा में एक ग्रंथि मिली थी, लारी ग्रंथि। लारी ग्रंथि वो क्या करेगी? एंजाइम्स रिलीज करेगी। ये तीन प्रकार की होती है लारी ग्रंथि, पैरोटिड ग्रंथि, सबलिंगुअल ग्रंथि और सबमेंडिबुलर ग्रंथि। पैरोटिड ग्रंथि ये इससे एक नलिका जुड़ती है, स्टेंशन नलिका। स्टेंशन नलिका, कोई कहे आपको कि स्टे रहो, बिल्कुल ऐसे स्टे, स्टे मतलब स्ट्रेट रहो, मतलब सीधी खड़े रहो। अगर सीधा कोई खड़ा रहेगा तो कैसे खड़ा होगा? पैरों पर खड़ा होगा। तो पैरोटिड ग्रंथि स्टेंशन नलिका ऐसे जुड़ी रहती है। सबलिंगुअल ग्रंथि, इसे रिविंसन नलिका जुड़ी रहती है। लिंगुअल लैंग्वेज से जुड़ता है, लैंग्वेज जैसा दिख रहा है, लैंग्वेज से लिंगुअल आप रिलेट कर सकते हैं। और लैंग्वेज को क्या करना पड़ता है? बार बार रिवीजन करना पड़ता है। तो सबलिंगुअल ग्रंथि इससे जुड़ती है रिविंसन नलिका। उसके बाद सबमेंडिबुलर ग्रंथि, कार्टन्स नलिका। आप कार्टून जैसे हरकत करेंगे, आप कार्टून को जिस जिस प्रकार से हरकत करते हैं तो उस प्रकार से अगर आप कार्टून जैसी हरकत करेंगे तो आपको मेंडिबल पर चप्पल पड़ेगा, मेंडिबल टूट जाएगा। तो सब मेंडिबल ग्रंथि कार्टन्स नलिका जुड़ी रहती है इससे। पंखा चालू करो। लार में जल 99% जल और 1% एंजाइम उपस्थित होता है। लार में 99% जल होता है और 1% एंजाइम होता है। एंजाइम कौन सा होता है? टाइलिन एंजाइम होता है और लाइसोजाइम एंजाइम होता है। टाइलिन जो है स्टार्च के रूप में होता है, लाइसोजाइम प्रतिजीवाणुनाशक के रूप में होता है। लाइसो लाश यहाँ से आ रहा है तो जीवाणु का लाश बना देगा, यानी कि जीवाणु का नाश कर देगा। लार का पीएच जो होता है 6.8 होता है। लार का स्रावण प्रतिदिन लगभग दो लीटर तक होता है, ये सब फैक्ट है। टाइलिन या सलाइवरी एमाइलेज एंजाइम स्टार्च का पाचन करता है ये। टाइलिन एंजाइम या सलाइवरी एमाइलेज एंजाइम ये स्टार्च का पाचन करता है। ये जो हो यानी कि <clears throat> टाइलिन एंजाइम क्या करता है, भोजन को डेक्स्ट्रिन अथवा माल्टोज में बदल देता है। अगर बिना पका भोजन आप खाएंगे तो उसे डेक्स्ट्रिन में बदलता है और पका हुआ भोजन भोजन को माल्टोज में चेंज कर देता है। लार में बफर पदार्थ के रूप में बाइकार्बोनेट्स तथा फास्फेट्स पाए जाते हैं, जो लार के पीएच का नियमन करते हैं। बाइकार्बोनेट्स और फास्फेट ये लार के पीएच का नियमन करते हैं। लार में उपस्थित म्यूसिन, म्यूसिन पदार्थ होता है लार में, एंजाइम ही होता है म्यूसिन भी, तो वो भोजन को लसलसा बनाता है। भोजन को लसलसा क्यों बनाता है? क्योंकि भोजन इससे आगे बढ़ेगा तो भोजन नलिका में जब जाएगा तो वहां पर क्रमाकुंचन गति होती है, वहां पर लसलसा भोजन की जरूरत पड़ती है ताकि भोजन आगे बढ़ सके। तो इसलिए भोजन को लसलसा कौन बनाता है? म्यूसिन लार में उपस्थित होता है।
उसके बाद भोजन कहाँ जाएगा? मुख गुहा से निकल गए और भोजन जाएगा ग्रसनी में। मुख गुहा में पाचन किस प्रकार से हुआ था? पाचन इस प्रकार से हुआ था, डेक्स्ट्रीन में और माल्टोज में बदल गया था। स्टार्च का पाचन हुआ यहाँ पर और बिना पका भोजन डेक्स्ट्रीन में और पका हुआ भोजन माल्टोज में बदल गया। म्यूसिन एंजाइम से लसलसा बना दिया भोजन आगे बढ़ने के लिए। उसके बाद भोजन आया ग्रसनी में, फेरिंग्स में। फेरिंग्स वहीं जहाँ फूड पाइप और विंड पाइप मिलते हैं उसे ही ग्रसनी कहते हैं। यहाँ पर आहार नल, फूड पाइप और श्वसन पंथ, विंड पाइप दोनों एक दूसरे को क्रॉस करते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं ये है फेरिंग्स, ये फेरिंग्स है। इसके भी तीन भाग होते हैं, अगर डिटेल्स में जाएं तो जाएंगे नहीं। ये नेसोफेरिंग्स का मतलब कि नेसो मतलब नोजल, नाक, जो नाक के करीब होता है उसे नेसोफेरिंग्स। ये पीले रंग का आपको दिख रहा होगा। उसके बाद नीचे है हाइपोफेरिंग्स। हाइपर शब्द और हाइपो शब्द हमने समझा दिया था, कई बार आपको समझाया है। हाइपर का मतलब है किसी चीज की अधिकता, हाइपो का मतलब न्यूनता। तो न्यूनता मतलब नीचे है जो, उसे बोलेंगे हाइपोफेरिंग्स। ये वाला, ये बैंगनी कलर का यहाँ पर आपको दिख रहा है, तो ये हाइपोफेरिंग्स है। और बीच में ग्रीन कलर वाला ओरोफेरिंग्स कहलाएगा और ऊपर वाला तो नेजोफेरिंग्स है ही, तो फेरिंग्स ही है। उसके बाद ग्रास नली आइसोफेगस बोलते हैं। यहाँ से भोजन कहाँ जाए? ग्रास नली में, आइसोफेगस, इसे ही ग्रसिका बोलते हैं, गिलेट। तो ग्रास नली अथवा ग्रसिका एक ही बात है। ये लगभग 10 से 12 इंच लंबी पतली नलिका होती है जिसे भोजन मुख गुहा से लेकर पेट तक यानी कि आमाशय तक पहुंचता है। यहाँ पर होने वाली क्रमाकुंचन गति, क्रमानुकुंचन गति कारण भोजन आगे बढ़ता है। क्रमाकुंचन गति क्या होता है अभी देख रहे हैं नेक्स्ट विडियो में, नेक्स्ट स्लाइड में दिखा रहे हैं। यहाँ पर किसी प्रकार का पाचन नहीं होता है, ये नलिका है, ये नलिका है और नलिका का कार्य भोजन को आगे बढ़ाना है सिर्फ। यहाँ पर किसी प्रकार का पाचन वाचन कुछ नहीं होता है, सिर्फ ये भोजन को आगे बढ़ाती है। और इस भोजन को आगे बढ़ाने यानी पेट, पेट तक पहुंचाने में, आमाशय तक पहुंचाने में क्रमाकुंचन गति इसकी सहायता करती है। कौन सी गति? क्रमाकुंचन गति। ये कैसे होती है देखिए, ये माउथ है, फेरिंग्स है, और फेरिंग्स से उठाकर भोजन को आमाशय, ये पेट, आमाशय तक पहुंचा रही है। कौन सी? आइसोफेगस। ये है आइसोफेगस। आइसोफेगस का तीन स्टेज दिखाया गया है। यहाँ आप देख रहे हैं ये भोजन है। भोजन जब भोजन जहाँ होता है उसके जस्ट पहले, भोजन के जस्ट ऊपर जहाँ भोजन होता है, जहाँ वो उसके जस्ट ऊपर एरिया ऑफ कंट्रैक्शन होता है, यानी कि वहां पर आइसोफेगस सिकुड़ती है। और भोजन के जस्ट नीचे जो है एरिया ऑफ रिलैक्सेशन होता है, यानी कि आइसोफेगस फैलती है। तो यहाँ से सिकुड़ती है और यहाँ से फैलती है। जब यहाँ से सिकुड़ेगी और यहाँ से फैलेगी तो भोजन आगे बढ़ेगा। अब जब भोजन आगे बढ़ेगा तो जहाँ जाएगा वहाँ भी वही प्रक्रिया होगी, वही प्रक्रिया होगी, ऊपर से सिकुड़ेगी और नीचे से फैलेगी आइसोफेगस, तो <coughs> भोजन आगे बढ़ेगा। फिर जहाँ जाएगा वहीं प्रक्रिया होगी, ऊपर से फैलेगी नीचे से सिकुड़ेगी, ऊपर से सिकुड़ेगी नीचे से फैलेगी। तो ये बार बार यही प्रक्रिया होती है, इसे ही क्रमाकुंचन गति बोलते हैं।
उसके बाद भोजन पहुंच जाएगा क्रमाकुंचन गति के माध्यम से अमाशय, पेट में भोजन पहुंच जाएगा। और अमाशय की दीवारों में जठर ग्रंथियों, गैस्ट्रिक ग्लैंड्स पाई जाती हैं। हमने बताया था अमाशय में ही ग्रंथि पाई जाती है, जठर ग्रंथि। इनसे जठर रस, गैस, गैस्ट्रिक जूस का स्रावण होता है। पाइलोरिक वाल्व से भोजन अमाशय से छोटी आंत में पहुंचता है। अभी अमाशय है, अमाशय में भोजन आ गया है, अमाशय में भोजन को पढ़ेंगे। उसके बाद अमाशय, ये आप स्टमक देख रहे हैं, पेट, स्टमक, अमाशय। उसके बाद इस यहाँ से ये ड्यूडेनम, ये ड्यूडेनम है, छोटी आंत का भाग है और यहाँ से जुड़ा हुआ है। इधर अमाशय, इधर ड्यूडेनम, छोटी आंत का भाग है ड्यूडेनम। तो ड्यूडेनम और अमाशय जहाँ पर मिलता है वहां पर एक वाल्व लगा रहता है, उसी वाल्व को बोलते हैं पाइलोरिक वाल्व। अल्सर क्या है? पेप्सिन एंजाइम द्वारा आमाशय की दीवार का आंशिक पाचन कर दिया जाता है, जिसे अल्सर कहते हैं, क्योंकि आमाशय में, क्योंकि पेट में एचसीएल मिलता है ना, एचसीएल हाइड्रोक्लोरिक एसिड, तो पेट में एचसीएल मिलता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, तो पेप्सिन एंजाइम द्वारा आमाशय की दीवारों पर आंशिक पाचन कर दिया जाता है पेप्सिन एंजाइम द्वारा। यही जो जो होता है पेप्सिन और रेनिन एंजाइम आगे पढ़ेंगे इसी इसी में। काइम एक शब्द आपको मिलता है काइम। आमाशय में जब भोजन पहुंचता है तो उसमें वो लुगदी के समान एकदम बिल, बिल्कुल भोजन हो जाता है, क्योंकि इसमें लार मिला रहता है ना, तो लुगदी के समान हो जाता है, उसे ही काइम बोलते हैं। और एक शब्द इसी प्रकार का शब्द आता है बोलस। बोलस जो मुंह में, जो मुख में, मुख गुहा में भोजन होता है, लार के साथ मिलता है, तो वहां पर उसे बोलस बोलते हैं। और वहीं बोलस जब पेट में आमाशय पहुंच जाता है तो उसे काइम बोलते हैं। बोलते किससे हैं? मुंह से। तो बोलस कहाँ होगा? मुंह में होगा। श्लेष्मा, म्यूकस का स्रावण श्लेष्म ग्रंथियों से होता है। यह आमाशय की कोशिकाओं को एचसीएल एवं पेप्सिन से सुरक्षित रखता है श्लेष्मा। यकृत ग्रंथि हमने बताया था आमाशय में ही यकृत ग्रंथि हमें मिलेगी। आमाशय में ग्रंथि मिलती है यकृत ग्रंथि और जठर ग्रंथि दोनों मिलती हैं। तो मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत ग्रंथि, इस बात को तो हम लोग इंडोक्राइन सिस्टम में भी पढ़ चुके हैं। इसकी स्थिति कहाँ होती है? उदर गुहा में दाईं तरफ होती है। इसका वजन 1.5 ग्राम होता है यकृत का वजन। ये आपको यकृत दिख रहा है, यकृत का फोटो है ये। ये मानव शरीर दिख रहा है आपको पेट, और ये दाहिने साइड में, इधर दाहिने होता है तो साइंस में इस साइड दाहिने बोला जाता है, हम बता चुके हैं, कई बार बता चुके हैं। तो ये दाहिने साइड में ही होता है यकृत। यकृत ग्रंथि स्थिति मध्य उदर गुहा में दाएं तरफ से होता है, वजन डेढ़ किलो के लगभग होता है। इसका निर्माण हिपेटोसाइट्स कोशिकाओं के द्वारा होता है। हम कई बार बता चुके हैं आपको कि जहां भी शब्द दिखे हिपैट, तो हिपैट का अर्थ होता है यकृत, हिपैट का अर्थ यकृत ही होता है, और साइट्स का मतलब कोशिका, तो हिपेटोसाइट्स कोशिका मतलब यकृत वाली कोशिकाएं। तो यकृत ग्रंथि कैसे बनेगी? हिपेटोसाइट्स कोशिकाओं से। यकृत के नीचे पित्ताशय, गाल ब्लडर स्थित होता है, पित्ताशय, जिनमें पित्त रस संग्रहित होता है। पित्त रस कहाँ संग्रहित होता है? पित्ताशय में।
कार्य, यकृत के कौन कौन से कार्य हैं? पित्तरस, बाइल जूस का निर्माण करना। बाइल जूस का निर्माण कौन करेगा? यकृत करेगा। और उसे स्टोर कहाँ करेगा? पित्ताशय में। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये पित्ताशय है, ये पित्ताशय है, एक थैली नुमा, थैली नुमा होता है, थैली आकार के। तो ये पित्ताशय का निर्माण विएनिमीकरण करेगा। विएमिनीकरण, विएनिमीकरण का मतलब होता है NH2 समूह को हटा देना, H2 समूह किसी कार्बनिक पदार्थ से NH2 समूह को हटा देना विएनिमीकरण कहलाता है। वी मतलब नहीं, और एमिनीकरण मतलब एमिनीकरण मतलब एमिनी एमिनो समूह को जोड़ना। एमिनो अगर वी नहीं लगता तो एमिनीकरण का मतलब होता है एमिनो समूह को जोड़ना, लेकिन वी लग गया तो हटाना, तो एमिनो समूह को हटाना। एमिनो समूह को हटाया क्यों जाता है? ताकि उसे शरीर में स्टोर किया जा सके, इसलिए वी एनिमीकरण होता है। कौन करता है? यकृत करता है। वी निराविषीकरण का, निराविषीकरण मतलब कि कोई पैथोजन्स अथवा कोई भी पदार्थ है जो शरीर के लिए हानिकारक है तो उसे डेस्कटॉप करके उसे निराशित कर देना, यानी कि उसे मार देना, वी उसे मार देना निरा, निराविषीकरण कहलाता है। हिमेटोपोएसिस, हिमेटोपोएसिस, हिमेट का मतलब होता है रुधिर, हम बता चुके हैं कई बार हिमेट, इसलिए रुधिर का अध्ययन हिमेटोलॉजी कहलाता है, पीछे पढ़ चुके हैं हम लोग। तो हिमेट का मतलब रुधिर, और हम बताएं कि पोएसिस अथवा जेनेसिस कहीं भी शब्द देखें तो उसका मतलब होता है किसी चीज का निर्माण करना। तो हिमेटोपोएसिस यानी कि रुधिर का निर्माण करना। तो रुधिर का निर्माण ये नहीं करता है, हम लोग पढ़ चुके हैं स्केलेटल सिस्टम में जहां हम देखे थे लाल रक्त, लाल अस्थि मज्जा में रुधिर का निर्माण होता था, और इमरजेंसी केसेस में पीली अस्थि मज्जा भी रुधिर का निर्माण करती थी। तो लाल अस्थि मज्जा में रुधिर का निर्माण होता है। तो यहाँ हिमेटोपोएसिस का मतलब होता है हिमेट, रुधिर का मतलब रुधिर में सर्वाधिक संख्या में आरबीसी होती है, तो यहाँ हिमेटोपोएसिस का मतलब कि आरबीसी का निर्माण में सहायता करना, खुद निर्माण नहीं करना, आरबीसी के निर्माण में सहायता करना। ग्लाइकोजेनेसिस, यहाँ भी शब्द है जेनेसिस और ग्लाइको शब्द है, ग्लाइको मतलब ग्लाइकोजन, ग्लाइकोजन हम पढ़े अभी इस पिछले इसी चैप्टर में पढ़े हैं कि ग्लूकोज पहले ग्लाइकोजन में बदलता है, उसके बाद कार्बोहाइड्रेट पहले ग्लूकोज में बदलता है, उसके बाद ग्लाइकोजन बदलता है। कार्बोहाइड्रेट भोजन में हम लोग सीपीएल खाते हैं, कार्बोहाइड्रेट फैट लिपिड, तो कार्बोहाइड्रेट पहले ग्लूकोज में बदलता है, उसके बाद ग्लाइकोजन बदलता है। तो ग्लाइकोजेनेसिस क्या है? ग्लाइकोजन में बदल बदलना। अब इसी में हम लोग पढ़ेंगे चैप्टर में कि या पीछे बता भी चुके हैं कि ग्लूकोज में बदलना मतलब भाजन भोजन का पाचन हो गया, लेकिन भोजन को स्टोर करके रखना है अगर, रखते कहाँ है? कोशिका में रिक्त स्थान होता है जिसे रिक्तिका बोलते हैं, तो रिक्तिका में ही रखते हैं, तो ग्लाइकोजन के रूप में ही वहां रखना पड़ेगा। तो ग्लाइकोजन ग्लाइकोजन के रूप में रखना यानी ग्लाइकोजन के निर्माण करना।
एक बार पीछे स्लाइड में लेके चलते हैं आपको। ये देखिए, हम भोजन में सीपीएल खाते हैं, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और लिपिड। कार्बोहाइड्रेट पहले ग्लूकोज में बदलता है, फिर ग्लाइकोजन बदलता है। ग्लूकोज, कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में बदलना यही पाचन है, और ये भी पाचन है, ग्लाइकोजन में बदलना भी पाचन है। लेकिन अगर उसे ऊर्जा प्राप्त करनी है, तुरंत ऊर्जा प्राप्त करनी है, तो ग्लूकोज के रूप में प्राप्त करेंगे, और उसे स्टोर करके रखना है तो ग्लाइकोजन के रूप में स्टोर करके रखेंगे। और इसी प्रकार से इन दोनों को भी तो स्टोर करके रखना है तो किसमें रखेंगे, ग्लाइकोजन के रूप में, और ऊर्जा प्राप्त करनी है तो ग्लूकोज के रूप में। इसीलिए यहाँ पर ग्लाइकोजेनेसिस होता है। कौन करता है ग्लाइकोजेनेसिस? यकृत करता है। ग्लाइकोजेनेसिस क्यों करता है? क्योंकि उसे स्टोर करके रखना होता है। ग्लाइकोजन यानी कि ग्लाइकोजन का निर्माण करना, तो ग्लाइकोजन का निर्माण किससे होगा? ग्लूकोज से होगा। तो ग्लूकोज से ग्लाइकोजन का निर्माण करना करता कौन का है? यकृत करता है। यकृत कार्य पढ़ा रहे हैं ना, क्यों करता है? क्योंकि स्टोर करके रखने के लिए। कहाँ स्टोर करेगा? रिक्तिका में। ग्लाइकोजेनोलाइसिस, ग्लाइकोजेनोलाइसिस, लाइसिस शब्द आ गया यहाँ पर, जेनेसिस शब्द है मतलब किसी चीज का निर्माण करना, ग्लाइको मतलब ग्लाइकोजन का निर्माण करना, और यहाँ पर लाइसिस शब्द आ गया, जेनोलाइसिस मतलब इसका उल्टा हो जाएगा, जेनेसिस का उल्टा हो जाएगा जेनोलाइसिस। जैसे यहाँ ग्लाइकोजनो, ग्लाइकोजेनोलाइसिस यानी कि ग्लाइकोजन से ग्लूकोज का निर्माण करना, वापस आ जाना। ये क्या था? ग्लाइकोजेनेसिस था, यानी कि ग्लाइकोजन से ग्लूकोज बनाना। कार्बोहाइड्रेट यहाँ पढ़ते हैं, बदल लिख देते हैं, कार्बोहाइड्रेट पहले किसमें बदलेगा? ग्लूकोज में बदलेगा, उसके बाद ग्लाइकोजन में बदलेगा, ग्लाइकोजन बदलेगा। तो यह क्या है? ग्लाइकोजेनेसिस है। जेनेसिस का मतलब निर्माण करना, यानी कि ग्लाइकोजन का निर्माण करना। ग्लाइकोजन का निर्माण किससे होगा? ग्लूकोज से होगा। और ये क्या है? ग्लाइकोजेनोलाइसिस, यानी कि जेनेसिस का उल्टा लाइसिस। तो ग्लाइकोजेनोलाइसिस मतलब कि इसका उल्टा, यानी कि ग्लाइकोजन से ग्लूकोज बना देना, ग्लाइकोजन से ही ग्लूकोज बना देना, ये ग्लाइकोजेनोलाइसिस है। समझ गए होंगे आप लोग। इसी प्रकार से लाइपोजेनोलाइसिस, लाइपोजेनेसिस, लाइसिस नहीं है, लाइपोजेनेसिस। जेनेसिस का मतलब होता है किसी चीज का निर्माण करना, अतः पोएसिस का भी यही मतलब होता है। तो जेनेसिस आया है, निर्माण करना किसका? लाइपो का। लाइपो का मतलब होता है फैट, वसा, तो फैट का निर्माण करना। हमने बताया प्रोटीन, सॉरी लिपिड, फैट पहले फैटी एसिड में बदलेगा, पहले फैटी एसिड में बदलेगा, उसके बाद ग्लिसरॉल में बदलेगा।
पीछे स्लाइड में देख चुके हैं। तो ये क्या करेगा, लाइपोजेनेसिस क्या करेगा, फैटी एसिड का निर्माण करेगा। किससे निर्माण करेगा, इससे अथवा इससे, जिससे भी निर्माण करे, लेकिन निर्माण किससे करेगा, फैटी एसिड से करेगा। इससे भी निर्माण कर सकता है छोटे अणुओं में तोड़कर, और इससे भी वापस बड़े अणुओं में बदल कर कर सकता है। तो जेनोपोलाइसिस या जेन लाइपोजेनोलाइसिस क्या होगा, इसी का उल्टा हो जाएगा, यानी कि इसको बदल देगा इसमें, ग्लिसरॉल में बदल देगा। क्यों, स्टोर करने के लिए बदल देगा। इसी प्रकार से प्रोथ्रोम्बोजेनेसिस, जेनेसिस मतलब प्रोथ्रोम्बिन का निर्माण करेगा। प्रोथ्रोम्बो शब्द आया है ना, तो प्रोथ्रोम्बिन का निर्माण करेगा। प्रोथ्रोम्बिन क्या है, ये विटामिन के की सहायता से बनता है। विटामिन के, विटामिन के की सहायता से बनता है प्रोथ्रोम्बिन। प्रोथ्रोम्बिन क्या करता है, ये रक्त का थक्का जमाने में सहायता करता है प्रोथ्रोम्बिन। उसी प्रकार से इसको मिटा दें, बहुत ज्यादा खिचड़ा खिचड़ी हो गई है। बीटा कैरोटीन, ये बीटा है, ये शब्द बीटा है। बीटा कैरोटीन से विटामिन ए का निर्माण भी यकृत के द्वारा ही किया जाता है। हेपरिन का स्रावण भी किया जाता है। हेपरिन क्या है, एंटी क्लाटिंग फैक्टर। जैसे प्रोथ्रोम्बिन क्या है, क्लाटिंग फैक्टर है प्रोथ्रोम्बिन, यानी कि रुधिर का क्लाटिंग थक्का बनाता है ये। जिस प्रकार से प्रोथ्रोम्बिन का कार्य क्या है, रक्त का थक्का बनाना, यानी कि ब्लड के अगर कहीं से कट जाए, मानव शरीर का कोई भाग कट जाए, ब्लड निकलने लगता है तो दो मिनट में रक्त का थक्का बन जाता है, वहाँ ब्लड रुकना रुक जाता है। सर्कुलेटरी सिस्टम में इस बात को हम पढ़ चुके हैं। इसमें कौन सहायक होता है, प्रोथ्रोम्बिन सहायक होता है और विटामिन के सहायक होता है, वहाँ पढ़े थे। बीटा कैरोटीन से विटामिन ए का निर्माण करना इसका कार्य है। और हेपरिन क्या है, हेपरिन के बारे में पढ़ रहे थे। हेपरिन, इसी का उल्टा हेपरिन होता है। हेपरिन क्या करता है, एंटी क्लाटिंग फैक्टर होता है। ये क्लाटिंग फैक्टर होता है यानी कि रक्त का थक्का बनाता है, या एंटी क्लाटिंग फैक्टर होता है यानी कि रक्त का थक्का बनने नहीं देता है। यानी कि अगर इसकी संख्या अगर ज्यादा हो जाए तो क्या होगा, शरीर के अंदर ही रक्त का थक्का बनने लगेगा और रक्त जाम हो जाएगा, नलिकाओं में ही जाम हो जाएगा। तो नलिकाओं में रक्त का थक्का न बने इसके लिए हेपरिन जिम्मेदार है, ताकि रक्त का थक्का नहीं बनने देगा, तो इसके लिए हेपरिन जिम्मेदार। हेपरिन का निर्माण भी यकृत द्वारा किया जाता है। विटामिन ए डी ई के, विटामिन बी बारह का संग्रहण भी यही करता है, बनाता नहीं संग्रहण करता है। बिलीरुबिन तथा बिलीवर्डिन वर्णकों का निर्माण करता है यकृत के द्वारा ही। बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन पिगमेंट है, पिगमेंट का मतलब वर्णक रंग देने वाला। बिलीरुबिन हरे रंग का होता है, रूबी सॉरी बिलीरुबिन पीले रंग का होता है, रूबी पीला फीता यूज करती है ना, तो बिलीरुबिन पीले रंग का होता है, बिलीवर्डिन हरे रंग का होता है। और बिलीवर्डिन के कारण ही पित्तरस का रंग हरा होता है, और बिलीरुबिन के कारण बिलीरुबिन पीले रंग का होता है, तो बिलीरुबिन के कारण यकृत जब पीलिया होती है, जॉन्डिस होती है, तो उस समय शरीर पीला पड़ जाता है। और इन सब दोनों का निर्माण आरबीसी के नष्ट होने से होता है। आरबीसी रेड ब्लड सेल्स। बिलीरुबिन का भी निर्माण, बिलीवर्डिन का भी निर्माण, इन आरबीसी के नष्ट होने से इन दोनों का निर्माण होता है। अब या अगर किसी को पीलिया है तो उसका शरीर पीला पड़ जाता है, किसके कारण पीला होगा? बिलीरुबिन के कारण, बिलीरुबिन पिगमेंट के कारण, क्योंकि बिलीरुबिन पीले रंग का होता है। और बिलीरुबिन का निर्माण कैसे हो रहा है? आरबीसी के नष्ट होने से। इसका मतलब अगर किसी को पीलिया है तो उसमें बहुत ज्यादा आरबीसी नष्ट हुई है, इसका मतलब आरबीसी के नष्ट होने का मतलब खून की कमी हो जाना, तो उसमें खून की कमी हो गई, इसका सीधा सा मतलब है। कुफर कोशिकाएं इसमें होती हैं, ये एंटीजन का भक्षण कर देती है। कुफर कोशिकाओं का कार्य क्या है? एंटीजन का भक्षण करना, यकृत में होती है। मनुष्य में प्रतिदिन एक लीटर पित्तरस बनता है, बाइल जूस, और उसका रंग कैसा होता है? हरा। किसके कारण? बिलीवर्डिन पिगमेंट के कारण, क्योंकि बिलीवर्डिन हरे रंग का होता है। इसका पीएच, पित्तरस का पीएच होता है 6.8। ये आपको यकृत दिख रहा है, यकृत है ये, ये गाल ब्लडर्स है, पित्ताशय, जहां पर पित्तरस संचित होता है। बनता यकृत के द्वारा है, संचित यहाँ पर होता है, ये नली के द्वारा, ये सब नली है ना, नली के द्वारा आकर संचित स्टोर कर दी जाता है। ये पेट है, ये पैंक्रियाज है, पीछे की साइड में ये पैंक्रियाज है। जठर ग्रंथि, गैस्ट्रिक ग्लैंड्स, मानव शरीर में प्रतिदिन दो से तीन लीटर जठर रस का स्राव होता है। इसका पीएच 2.0 होता है, यानी कि इसका पीएच 2 होता है, जठर रस का पीएच 2 होता है। और दो होता है, दो क्या है? बहुत ज्यादा अम्लीय है ना, बहुत ज्यादा अम्लीय दो है, तो बहुत ज्यादा अम्लीय होता है, यानी कि एचसीएल प्रकार का ये अम्लीय है। जठर ग्रंथि आमाशय की श्लेष्मा झिल्ली म्यूकोसा में पाई जाती है। ये म्यूकोसा नेक आपको यहाँ दिख रहा है, ये जठर ग्रंथि है। इन्हें मुख्यतः तीन भागों में विभाजित किया जाता है। श्लेष्मिक ग्रीवा कोशिकाएं, म्यूकस नेक सेल्स, ये है म्यूकस नेक सेल्स, ये श्लेष्मा का स्राव करती है, नाम ही है श्लेष्मा, तो श्लेष्मा का स्राव करती है। पार्श्विक या आंतरिक कोशिकाएं, पार्शियल इंट्रिंसिक एचसीएल तथा आंतरिक कारक का ये स्राव करती है, ये एचसीएल का स्राव करती है, आंतरिक कारक का। प्रधान कोशिकाएं चीफ या पेप्टिक सेल्स, ये पेप्सिनोजन तथा प्रोरेनिन का स्राव करती है, ये प्रधान कोशिकाएं चीफ सेल्स। मनुष्य में पाचन क्रिया जठर रस के स्राव से भी होती है। जठर रस में दो भाग पदार्थ होते हैं, कार्बनिक भी और अकार्बनिक पदार्थ। कार्बनिक पदार्थ जैसे pepsin, rennin, lipase, gelatinase, urease इत्यादि कार्बनिक पदार्थ होते हैं। एज एज जहां भी आए उसका मतलब एंजाइम से रिलेट होता है। HCl, sodium, potassium, calcium, magnesium, phosphate, carbonate, ये सब अकार्बनिक पदार्थ हैं। यहाँ पर कहीं आपको कार्बन नहीं दिख रहा है ना, आप ये ना कहिएगा इसमें कार्बन है, ये सी है, सी एल है मतलब कैल्शियम है यहाँ पर, यहाँ सी है मतलब सीएल मतलब क्लोरीन है यहाँ पर, यहाँ सी मतलब कैल्शियम। ये अब पेप्सिन, ये जो वाला पेप्सिन जो है ये क्या करेगा, प्रोटीन को पेप्टाइड्स में बदल देगा। लाइपेज क्या करेगा, वसा को वसी अम्ल या ग्लिसरॉल में बदल देगा। वसी अम्ल वसा या ग्लिसरॉल में बदलना होता है ना। केसिन, रेनिन क्या करेगा, केसिन प्रोटीन, दूध में होता है केसिन प्रोटीन, और इसको पैराकेसिन में बदल, पैराकेसिन दही के समान का एक होता है तो पैराकेसिन में बदल देगा casein protein. Rennin casein protein को पैराकेसिन में बदलेगा रेनिन। वसा को वसी अम्ल में बदलेगा लाइपेज, लाइपे का मतलब वसा होता है, अभी हमने बताया। प्रोटीन्स को पेप्टाइड्स में बदलेगा अमीनो अम्ल। रेनिन केवल बच्चों में पाया जाता है, वयस्क में इस स्थान पर एचसीएल बनने लग जाता है। उसके बाद यहाँ से भोजन कहाँ जाएगा, छोटी आंत में जाएगा। पेट था अमाशय, अमाशय से भोजन छोटी आंत में जाएगा। आहार नाल का सबसे लंबा भाग है, इसकी लंबाई साढ़े छः मीटर होती है। उसी में एक लपटी रहती है ना, ये आप देख रहे हैं ना, इसी में लपटी हुई है, ये पीले वाली सब इसी में लपटी हुई है। तो इसकी पूरी लंबाई साढ़े छः मीटर के लगभग होती है। ये कुंडलित होती है, इसकी चौड़ाई कम होती है। इसे छोटी आंत क्यों बोलते हैं? सबसे जब बड़ी है तो इसे बड़ी आंत बोलना चाहिए, लेकिन छोटी आंत क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसकी चौड़ाई कम होती है, इसलिए छोटी आंत इसे बोलते हैं। छोटी आंत में पाचन एवं अवशोषण की क्रिया सर्वाधिक होती है। सबसे अधिक पाचन कहाँ होता है? छोटी आंत में। सबसे अधिक अवशोषण कहाँ होता है? वो भी छोटी आंत में। अवशोषण क्या है अभी बताएंगे। आप छोटी आंत को देख रहे हैं, देख सकते हैं, यहीं पर पाचन क्रिया पूर्ण भी हो जाती है। पाचन क्रिया पूर्ण छोटी आंत में ही होती है, बड़ी आंत में कोई पाचन क्रिया नहीं होती, कोई पाचन नहीं होता है। जो भी पाचन हुआ होता होना होता है, अभी पेट में कुछ हुआ, थोड़ा सा मुख में हुआ था, थोड़ा सा पेट में हुआ, और जो बचा है यहाँ पाचन हो जाएगा छोटी आंत में, बड़ी आंत में नहीं होगा। इसके तीन भाग होते हैं, ड्यूडेनम, जेजुनम और इलियम। सबसे छोटा भाग होता है ग्रहणी, ड्यूडेनम, ड्यूडेनम डीजेई, डीजेई, ड्यूडेनम। ग्रहणी क्या होता है? अमाशय से भोजन ग्रहण करता है। ये अमाशय पेट है और यहाँ से भोजन ग्रहण करता है। ये वाला भाग है जो हरे वाला दिख रहा है आपको, ये ड्यूडेनम है। यहीं पर पाइलोरिक वाल्व होता है, ये pyloric part valve, pyloric valve यहीं पर होता है। उसके बाद जेजुनम मध्यांत्र, उसके बाद आपको यहाँ से ये सब मध्यांत्र दिख रहा है, ये हरा वाला ड्यूडेनम है। उसके बाद ये मध्यांत्र है पीले वाला, और पीले में भी जो जो थोड़ा गाढ़ा पीला है नीचे वो होता है इलियम, शेषांत्र। ये सबसे बड़ा भाग होता है इलियम। इलियम ज्यादा दूर तक है ना, इलियम सबसे बड़ा भाग है। अग्नाशय ग्रंथि यहाँ मिलती है, पहले ही हम पढ़ चुके हैं कि छोटी आंत में एक ग्रंथि मिलती है, अग्नाशय ग्रंथि। इसकी स्थिति ड्यूडेनम के पास सी आकार की होती है, यही स्थिति है ड्यूडेनम के पास। ये ये सी टाइप का, ये ड्यूडेनम जा रहा है जो छोटी आंत का भाग होता है, तो यहाँ सी प्रकार का है ना।
यहाँ से इस ये ग्रंथि है, ये जो ग्रंथि आपको पीले रंग वाली दिख रही है, ये ग्रंथि है अग्नाशय ग्रंथि। अग्नाशय के बहिस्रावी भाग से अग्नाशय रस स्रावित। हम बताए थे कि अग्नाशय अग्नाशय ग्रंथि जो है इंडोक्राइन सिस्टम में पढ़ चुके हैं, क्योंकि यहाँ से हार्मोन्स भी रिलीज होता है और यहाँ से एंजाइम भी रिलीज, दोनों रिलीज होता है, इसीलिए तो इसे मिश्रित ग्रंथि बोलते थे। तो यहाँ से अग्नाशय रस पैंक्रियाटिक जूस का निर्माण और स्रावण होता है, जिसका पीएच आठ दशमलव चार होता है, क्षारीय होता है। यहाँ पर विरसंग नलिका जुड़ती है, इससे एक नलिका जुड़ती है जिसे नाम देते हैं विरसंग नलिका। ये बात हम लोग पीछे पढ़ चुके हैं कि अग्नाशय के दो भाग होते हैं, इंडोक्राइन सिस्टम में इस बात को पढ़ चुके हैं। दो भाग कौन होते हैं, अंतःस्रावी भाग और बहिस्रावी भाग। अंतःस्रावी भाग ये इस, इसमें चार प्रकार की कोशिकाएं होती है, alpha cells, beta cells, S cells और पीपी सेल्स। और बहिस्रावी भाग, इस भाग से अग्नाशयी रस स्रावित होता है और नलिका कौन सी है, विरसंग नलिका द्वारा, और जो कहाँ पहुंचा दी जाती है, ड्यूडेनम भाग में, ड्यूडेनम से ही जुड़ी रहती है ना ये। तो अल्फा सेल्स, हम इस बात को पढ़ चुके हैं कि अल्फा सेल से ग्लूकोगान हार्मोन से निकलता है जो रक्त में शर्करा स्तर को बढ़ाता है। बीटा सेल से इंसुलिन हार्मोन निकलता है, रक्त में शर्करा स्तर को घटाता है। एस सेल से सोमैटोस्टिन, एस से सोमैटोस्टेटिन हार्मोन्स निकलता है जो शारीरिक वृद्धि करता है, वृद्धि का नियंत्रण करता है। पीपी सेल से पैंक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड हार्मोन्स निकलता है, पीपी का नाम ही है वहीं। यहाँ से अग्नाशय रस के स्रावण को ये कम करता है। तो पीपी सेल्स अग्नाशयी रस को स्रावण को कम करता है। अग्नाशय रस निकलता कहाँ से है, बहिस्रावी भाग से निकलता है अग्नाशय रस, विरसंग नलिका द्वारा जुड़ता है, ड्यूडेनम में जाकर गिरता है। अब देखिए अगर शरीर में इंसुलिन की कमी हो जाए, इंसुलिन क्या है, हार्मोन्स है, कहाँ से निकलता है, बीटा सेल से निकलता है। अगर इसकी निकलता है, इसका करता क्या है, रक्त में शर्करा स्तर को घटाता है, तो घटाता है और इसकी कमी हो जाता है, बढ़ जाएगा, तो रक्त में शर्करा स्तर की वृद्धि हो जाएगी, और वृद्धि हो जाएगी तो डायबिटीज मेलाइटिस बोलेंगे, इसी को मधुमेह बोलते हैं, मधुमेह रोग। इस बात को हम लोग पीछे पड़ चुके हैं, इसलिए इस पर ज़्यादा टाइम नहीं देंगे। छोटी आंत में विभिन्न पाचक रस भोजन का पाचन पूर्ण कर देते हैं। कैसे पूर्ण करते हैं, इसके यहाँ पर निकलता है पित्त रस, बाइल जूस, पित्ताशय में स्टोर होता है। ये बनाता कौन है, यकृत बनाता है। उसके बाद ड्यूडेनम में आता है, छोटी आंत में आता है, और यहाँ से पित्ताशय में स्टोर किया जाता है। पित्ताशय से यहाँ ड्यूडेनम में आता है, छोटी आंत में। अग्नाशयी रस, पैंक्रियाटिक जूस, अग्नाशय ग्रंथि बनाती है, अग्नाशय पैंक्रियास से। और आंतरीय रस, इंटरनल जूस, आंत की दीवारों से बनता है ये, ये रस। पित्त रस, बाइल जूस, ये वाला, इसके बारे में देखें तो पाचक एंजाइम यह है, ये वसा का पायसीकरण कर देता है। वसा का पायसीकरण का मतलब वसा, फैट, वसा जो पानी में नहीं घुलता है, जैसे तेल को अगर पानी में डालेंगे तो घुलेगा नहीं क्योंकि वसा है। तो वसा को क्या करता है, वसा की छोटी छोटी बूंदों में तोड़ देता है, बड़ी बूंद को बहुत छोटी छोटी ढेर सारी बूंदों में तोड़ देता है, इसे ही पायसीकरण कहते हैं, वसा का पायसीकरण। इससे क्या फायदा होता है, आगे जिसको जब छोटी छोटी बूंदों में तोड़ देगा, सरल में तोड़ देगा, तो आगे इसका पाचन आसानी से हो जाएगा, जो पाचन करना होगा आसानी से कर लेगा। पित्तवर्णक को, सॉरी, पित्तवर्णक जो है मल को रंग प्रदान करता है। हमने बताया पित्तवर्णक दो होते हैं मुख्य रूप से, बिलीवर्डिन और बिलीरुबिन। बिलीरुबिन पीले रंग का होता है, बिलीवर्डिन हरे रंग का होता है। बिलीवर्डिन पिगमेंट के कारण ही पित्तरस का रंग हरा होता है, क्योंकि पित्तरस हरे रंग का होता है, और बिलीवर्डिन पिगमेंट के कारण ही मल का रंग पीला होता है। इन वर्णकों के निर्माण आरबीसी के नष्ट होने पर होता है। अभी पीछे हम लोग बताए, हम बताए इनका निर्माण आरबीसी के नष्ट होने पर होता है, इसीलिए पीलिया के समय रंग, शरीर का रंग पीला पड़ता है। तो पीला का पड़-, पड़ने का मतलब कि बिलीवर्डिन का निर्माण अधिक हुआ है तभी पीला पड़ा है, और बिलीवर्डिन का निर्माण आरबीसी के नष्ट होने से होता है, इसका मतलब आरबीसी नष्ट ज़्यादा हुई है, और आरबीसी नष्ट ज़्यादा हुई तो खून की कमी हो गई है। पित्तरस सोडियम बाइकार्बोनेट के कारण क्षारीय प्रकृति का होता है, पित्तरस में सोडियम बाइकार्बोनेट होता है। पूर्ण पाचक रस है अग्नाशयी रस। हमने यहाँ देखा कि पित्तरस, अग्नाशयी रस और आंतरिक रस। तो पित्तरस के बारे में थोड़ा सा पढ़े, अग्नाशयी रस के बारे में पढ़ते हैं, फिर आंतरिक रस के बारे में पढ़ते हैं। अग्नाशयी रस, इसे पूर्ण पाचक रस क्यों बोलते हैं? क्योंकि स-, अधिकांश भोजन का पाचन यह अग्नाशयी रस कर देता है, इसलिए इसे पूर्ण पाचक रस बोलते हैं। यहाँ इसमें से निकलता है amylase, lipase, nuclease, chymotrypsin, carboxypeptidase, carboxypeptidase. Ase, जहां भी शब्द आप देखें एज, तो इसका मतलब एंजाइम होता है। एंजाइम, एंजाइम में अगर न हटा दें और यहाँ से काट दें तो एज मिलेगा आपको, एज। तो इसलिए जहां भी आप शब्द देखें लास्ट में एज, तो उसका मतलब होता है कि वो एंजाइम है, और एंजाइम है तो क्या करेगा, पाचन में सहायता करेगा, पाचन करेगा। तो एमाइलेज एंजाइम क्या करता है, स्टार्च को माल्टोज में बदल देता है, स्टार्च को माल्टोज में बदल देता है। वसा, लाइपेज, लाइप का मतलब, लाइपेज का मतलब वसा होता है, बता चुके हैं। तो ये वसा को वसी अम्ल एवं ग्लिसरॉल में बदल देगा। न्यूक्लिएज, न्यूक्लिएज न्यूक्लिक अम्ल को न्यूक्लियोटाइड्स में बदल देता है, नाम में ही लिखा है न्यूक्लिएज, तो न्यूक्लिक अम्ल को न्यूक्लियोटाइड्स में बदल देगा। काइमोट्रिप्सिन केसिन को अमीनो अम्ल एवं पेप्टाइड्स में बदल देगा, केसिन प्रोटीन दूध में होता है, बता चुका हूं। कार्बोक्सी पेप्टाइडेज ये प्रोटीन को अमीनो अम्ल में बदल देता है। कार्बोक्सी पेप्टाइडेज।
कार्बोक्सी का मतलब कार्बोहाइड्रेट, पेप्टाइड का मतलब पेप्टोज, एज, ऐसा एंजाइम, तो ऐसा एंजाइम जो कार्बोक्सी को पेंटोज में बदल देता है। तो प्रोटीन्स को क्या बदलेगा? अमीनो अम्ल बदलेगा, और पाली पेप्टाइड्स को पेप्टाइड्स में बदलेगा। पॉलीपेप्टाइड्स का मतलब कि पेप्टाइड्स मतलब कि कार्बोहाइड्रेट का एक प्रकार होता है। यहाँ लिखा है ना कार्बो, कार्बोक्सी पेप्टाइडेज, यानी कि कार्बोहाइड्रोक्सी पेप्टाइड मतलब कार्बोहाइड्रेट का एक प्रकार होता है पेप्टाइडेज, और ये एंजाइम है क्योंकि एज जुड़ा है लास्ट में तो इसलिए एंजाइम है यह। पॉलीपेप्टाइड्स क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट का एक प्रकार होता है। अभी हम लोग भोजन एवं पोषण वाला चैप्टर पढ़ेंगे, अभी पढ़े नहीं है तो उसके बारे में देखेंगे कि भोजन का एक प्रकार होता है। अगर कई सारे कई सारे पेप्टाइड्स आकर मिलते हैं, कई सारे पेप्टाइड्स आकर मिलते हैं तो उसे पॉलीपेप्टाइड्स बोलते हैं। इसी प्रकार से एक होता है ओलिगोपेप्टाइड्स। अगर दो से नौ तक आकर एक मोनो होता है, एक ओलिगो होता है, एक पाली होता है। मोनो का मतलब सिंगल और ओलिगो का मतलब दो से नौ तक अगर पेप्टाइड्स आकर मिलते हैं तो उसे कार्बोहाइड्रेट आकर मिलते हैं तो उसे पॉलीपेप्टाइड्स बोलते हैं कार्बोहाइड्रेट। अगर दस से दस अथवा दस से अधिक आकर जुड़ते हैं कार्बोहाइड्रेट तो उसे पॉलीपेप्टाइड्स बोलते हैं, पॉलीपेप्टाइड्स। और दो से नौ वाले को ओलिगोपेप्टाइड बोलते हैं, सॉरी। तो पॉलीपेप्टाइड्स दस से अधिक आकर जुड़े हुए हैं, मतलब एक बड़ी है ना, एक बड़ा कण है, बड़ा अणु है, तो बड़ा अणु को छोटे अणु में तोड़ेगा ना, इसी को तो पाचन बोलते हैं। बड़े अणुओं को यानी कि जटिल अणुओं को सरल अणु में तोड़ना, छोटे अणु में तोड़ना पाचन कहलाता है। तो कार्बोक्सी पेप्टाइड क्या बोलेगा, इसको इसमें तोड़ देगा पॉलीपेप्टाइड्स को पेप्टोज में। आंतरिक रस आंत्र की दीवारों में उपस्थित ब्रूनर्स ग्रंथियों, लीवर वहन की धाराओं एवं म्यूकस ग्रंथियों के स्रावण से निर्मित पाचक एंजाइम है। इससे निकलता है आर्जिनेज, इरेप्सिन, ग्लाइकोलाइटेज, ग्लाइकोलाइडेज और लाइपेज। आर्जिनेज क्या करता है? आर्जिन को यूरिया में बदलता है। यूरिया मूत्र में होता है यूरिया, और आर्जिन को यूरिया में बदलता है। पॉलीपेप्टाइडेज, पॉलीपेप्टाइडेज यह क्या करता है? इरेप्सिन क्या करता है? पॉलीपेप्टाइडेज को अमीनो अम्ल में बदलता है। ग्लाइकोलाइडेज क्या करता है? ओलिगोसेकेराइड्स को मोनोसेकेराइड्स में बदलता है। ओलिगोसेकेराइड्स यानी कि दो से नौ तक सेकेराइड्स आकर जुड़े हुए हैं, और मोनोसेकेराइड मतलब एक ही सेकेराइड्स आकर, अभी बताया मैंने। तो ये बड़ा अणु है, छोटा अणु, तो बड़े अणु को छोटे अणु में तोड़ देगा ग्लाइकोलाइडेज। ग्लाइको मतलब ग्लाइकोजन, ग्लाइकोजन मतलब कार्बोहाइड्रेट, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट से ग्लूकोजन बना है और कार्बोहाइड्रेट का प्रकार ये भी है। जब भोजन हम पोषण से पढ़ेंगे तो इसके बारे में ज़्यादा समझ में आएगा।
पॉलीसेकेराइड्स को मोनोसेकेराइड्स में कौन तोड़ता है? ग्लाइकोलाइडेज। हमने बताया मोनोसेकेराइड्स मतलब सिंगल कार्बोहाइड्रेट और पॉलीसेकेराइड्स मतलब कि 10 से अधिक कार्बोहाइड्रेट्स। ओलिगोसेकेराइड्स मतलब दो से दस तक कार्बोहाइड्रेट मिलकर ओलिगो बनाते हैं और दस से अधिक आ गए तो पाली बनाएँगे और सिंगल रहेगा तो मोनो बनाएँगे। यानी कि ये <clears throat> छोटे कण है ना ये, मोनो मतलब सिंगल, सिंगल छोटा कण है और ये अधिक कण कई लोग मिलजुल कर बने हैं तो बड़े कण हैं, तो बड़े कणों में छोटे, बड़े अणुओं को छोटे अणुओं में तोड़ना यही पाचन है। तो ये क्या करेगा, ओलिगोसेकेराइड्स को मोनोसेकेराइड्स में कौन बदलेगा, ग्लाइकोलाइडेज बदलेगा, और पॉलीसेकेराइड्स को भी मोनोसेकेराइड्स में कौन बदलेगा, यही बदलेगा। तो ओलिगोसेकेराइड्स को भी और पॉलीसेकेराइड्स को दोनों को भी मोनोसेकेराइड्स में बदल देता है कौन, ग्लाइकोलाइडेज। लाइपेज क्या करता है, लाइपेज का मतलब वसा होता है, बताया मैंने कई बार, ये वसा को वसी अम्ल एवं ग्लिसरॉल में बदल देता है। इस प्रकार से भोजन का पाचन होता है और पाचन पूर्ण हो गया। अब बड़ी आंत में कोई पाचन की क्रिया नहीं होगी। छोटी आंत से भोजन कहाँ जाएगा, बड़ी आंत में जाएगा। किसके माध्यम से जाएगा, छोटी आंत के तीन भाग थे ना, ड्यूडेनम, जेजुनम और इलियम। ड्यूडेनम, जेजुनम और इलियम, डीजेई। तो ड्यूडेनम क्या किया था, इसे ग्रहणी बोले थे। क्यों ग्रहणी बोले थे कि अमाशय से भोजन को लिया था, ग्रहण किया था, और ये बीच वाला था, और उसके बाद लास्ट वाला था इलियम। इलियम क्या करेगा, इलियम बड़ी आंत को भोजन ट्रांसफर कर देगा, बड़ी आंत तक पहुंचा देगा। और बड़ी आंत के तीन भाग हैं, कौन कौन सा, सीकम, कोलोन और रेक्टम। बड़ी आंत के तीन भाग हैं, सीकम, कोलोन और रेक्टम। सबसे पहला होता है सीकम, तो सीकम को ही कौन देगा, इलियम। इलियम जो छोटी आंत का भाग है वह बड़ी आंत के सीकम को लेकर दे देगा। तो यहां से शब्द आया इलियम, और इलियो से शब्द बना इलियो, इलियम से शब्द बना इलियो, और यहाँ सीकम है तो इससे शब्द बना सीकल। तो यहाँ पर यानी कि जहां पर इलियम और ये सीकम आकर मिलते हैं वहीं पर एक वाल्व होता है, उसे क्या बोलते हैं, इलियोसीकल, सीक्यो, इलियोसीकल वाल्व। यानी कि इलियम, छोटी आंत के इलियम और बड़ी आंत के सीकम के बीच में स्थित होता है। समझ गए होंगे आप। इसकी लंबाई यानी कि बड़ी आंत की लंबाई छोटी आंत से कम होती है, लेकिन इसकी मोटाई अधिक होती है, इसलिए इसे बड़ी आंत बोलते हैं। मोटाई के आधार पर छोटी बड़ी बोलते हैं। इसकी लंबाई डेढ़ मीटर केवल होती है, उसकी साढ़े छह मीटर थी। बड़ी आंत के तीन भाग होते हैं, हमने बताया, सीकम, कोलोन और रेक्टम। सीकम उंडुक बोलते हैं, कोलोन को बृहदांत बोलते हैं। बृहदांत इसलिए बोलते हैं कि बृहद, बृहदांत को तोड़ेंगे तो बृहद प्लस आंत आएगा, संधि विच्छेद करेंगे तो, तो बृहद का मतलब बड़ा होता है, यानी कि बड़ी आंत का सबसे बड़ा भाग कौन होता है, कोलोन, बृहदांत इसे बोलते हैं इसीलिए। और रेक्टम मतलब मलाशय, रेक्टम का अर्थ ही होता है मलाशय, जहां मल इकट्ठा होता है।
बृहदांत सबसे बड़ा भाग बृहदांत है, इसलिए इसे तीन भागों में पुनः बांट सकते हैं, आरोही कोलोन, अनुप्रस्थ कोलोन और अवरोही कोलोन। आरोही कोलोन मतलब ऊपर की ओर बढ़ना, अनुप्रस्थ का मतलब अनुप्रस्थ इस प्रकार से होता है क्षैतिज, और अवरोही कोलोन का अवरोही का मतलब कि नीचे उतरना। ये आरोही कोलोन है, ये अनुप्रस्थ कोलोन है और यहाँ से ये अवरोही कोलोन है। आरोही कोलोन, एसेंडिंग कोलोन, अनुप्रस्थ कोलोन, ट्रांसवर्स कोलोन और डिसेंडिंग कोलोन मतलब अवरोही कोलोन। और इससे पहले क्या होगा, कोलोन से पहले ये क्या होगा, उंडुक होगा, सिकम होगा, तो यहाँ सिकम जुड़ा रहता है। यहीं पर एक अवशेषी अंग होता है अपेंडिक्स। अवशेषी अंग का मतलब क्या, ऐसा अंग जिसको जब पहले जरूरत थी लेकिन अब हमारे पास कोई जरूरत उसकी नहीं रह गई, अब जब जरूरत नहीं होगी तो धीरे धीरे वो विलुप्त हो जाएगा। तो ये अवशेषी अंग अपेंडिक्स यहीं पर जुड़ा रहता है। उसके बाद ये सीकम, उसके बाद ये कोलोन और उसके बाद ये रेक्टम मलाशय, यहीं पर मलाशय मल स्थित मल स्टोर होता है। तो आपने देखा बड़ी आंत मुख्यतः दो कार्य करती है। ये क्या करती है, जल का अवशोषण करती है और अप अपचित भोजन को शरीर से बाहर निकाल देती है। अपचित भोजन मतलब जो मल के रूप में आया है, अपचित भोजन जो मल के रूप में आ गया है उसे शरीर से बाहर निकाल देती है और जल का अवशोषण नहीं कर पाती, जल का अवशोषण करती है। इसीलिए कभी-कभी समस्या होती है, उल्टी दस्त क्यों होती है, क्योंकि कोलोन में प्रॉब्लम होती है तो ये क्या करता है, जल का अवशोषण नहीं कर पाता है। और जल का अवशोषण नहीं कर पाता है तो मल के साथ बहुत ज़्यादा जल जाने लगता है, इसीलिए दस्त बोलते हैं उसको। सीकम के सिरे पर कृमि रूपी परिशेषिका, कृमि रूपी परिशेषिका, यही परिशेषिका है, ये आपको दिख रहा है परिशेषिका, अपेंडिक्स यानी कि वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स पाया जाता है। यह एक अवशेषी अंग है। अवशेषी अंग का मतलब मैंने बताया अभी, जिसकी जरूरत पहले होती थी अब नहीं है, पहले अब इसकी कोई जरूरत नहीं है, इसलिए अब धीरे धीरे समाप्त भी हो जाएगा। बड़ी आंत में पाचन क्रिया नहीं होती है, लेकिन यहाँ ई कोलाई बैक्टीरिया होता है। ई कोलाई बैक्टीरिया क्या कर, करता है, हमारी बड़ी आंत में स्थित होता है और बड़ी आंत में स्थित होता है। ये दो कार्य करता है, एक तो ई कोलाई बैक्टीरिया ये सहजीवन संबंध में रहता है। सहजीवन संबंध का मतलब कि दो जीव एक साथ रह रहे हैं और दोनों एक दूसरे को फायदा पहुंचा रहे हैं, तो इसे सहजीवन संबंध को बोलते हैं। जैसे ये भी छोड़िए, जैसे का छोड़िए, मान लीजिए कि ये ई कोलाई बैक्टीरिया क्या है, हमारी बड़ी आंत में है, वहां से हम इसे भोजन प्राप्त प्रदान कर रहे हैं, या भोजन खाने के लिए अपना कहीं जो है कि रेस्टोरेंट में तो जा नहीं रहा है, वहीं भोजन प्राप्त कर रहा है, तो यहाँ से भोजन प्राप्त करता है ई कोलाई बैक्टीरिया, और बदले में क्या करता है, विटामिन बी बारह देता है। यहीं सड़ा गलाकर मल बनाता है, अपचित भोजन को सड़ा गलाकर मल बना देता है और वहाँ से विटामिन बी बारह और विटामिन के अलग कर देता है। तो विटामिन बी बारह और विटामिन के इससे हमें मिलता है और बदले में हम इसे भोजन देते हैं। तो यहाँ पर सहजीवन संबंध हो गया। इसे भी फायदा हो ये हो गया कि इसे भोजन मिल गया, हमें फायदा ये हो गया कि हमें विटामिन बी बारह और विटामिन के मिल गया।
चारा खाने वाले जंतु जैसे गाय, बकरी, भैंस में बड़ी आंत की लंबाई अधिक होती है। इनमें सेलुलोज का पाचन की क्षमता पाई जाती है, क्योंकि स्टार्च से सेलुलोज बनता है ना। उसके बाद बड़ी आंत से भोजन, जो अपचित भोजन है उसे ई कोलाई बैक्टीरिया ने सड़ा गला कर मल बना दिया है, वो गुदा के द्वारा आहार नाल में उपस्थित अपचन भोज्य पदार्थों को मल के रूप में गुदा के से के द्वारा बाहर कर दिया जाएगा शरीर से। और गुदा मल में पीलापन किस कारण होता है? यूरोक्रोम के कारण। ये बात आप लोग समझ गए। पाचन की क्रिया कार्य की physiology ऑफ डाइजेशन हमने बताया था। physiology इसमें क्या होता है, कई दो चार स्टेप, चार पांच स्टेप होते हैं। एक होता है अंतर्ग्रहण। अंतर्ग्रहण का मतलब कि अंतर मतलब अंदर, ग्रहण मतलब भोजन ग्रहण करना। तो भोजन ग्रहण करने की प्रक्रिया को अंतर्ग्रहण करते हैं। मुख के द्वारा भोजन को ग्रहित कर आहार नाल के अन्य भागों से करते हुए मुंह पेट तक पहुंचा देना, यही है अंतर्ग्रहण। पाचन क्या है, हमने देखा पाचन क्या है, भोजन के जटिल अणुओं को सरल अणुओं में, यानी कि बड़े बड़े अणुओं को छोटे छोटे अणुओं में तोड़ना ही पाचन कहलाता है। और पेट में कुछ ग्रंथियां थी, वो उनके एंजाइम निकले, उनसे उनसे तोड़ा गया। फिर छोटी आंत में कुछ ग्रंथियां मिले, उनसे इनके एंजाइम मिले, उनको एंजाइम ने तोड़ा। तो इस प्रकार से तोड़ा तोड़ा गया, उसी को पाचन हुआ। यानी कि कार्बोहाइड्रेट पहले ग्लूकोज में, फिर ग्लाइकोजन में, प्रोटीन पेप्टोन्स में, फिर अमीनो अम्ल में, इसी प्रकार से फैट पहले फैटी एसिड में, फिर ग्लिसरॉल में, इस प्रकार से तोड़ना ही पाचन कहलाता है ना। तो पाचन हो गया, मुख आमाशय छोटी बाग इत्यादि में हो गया। उसके बाद अगला स्टेज स्टेप होता है अवशोषण, अब्जॉर्प्शन। अवशोषण क्या होता है, सरल भोज्य पदार्थ या पचित जो भोज्य पदार्थ है उसका आहार नाल के अलग अलग भागों में अवशोषण तथा ये पोषक रक्त में पहुंचते हैं, जहां इन्हें अलग अलग अंगों तक कोशिकाओं तक पहुंचाया जाता है। यानी कि पाचन तो हो गया, हमें छोटे छोटे फार्म तो मिल गए, लेकिन हमने बताया था कि अगर ऊर्जा प्राप्त करनी है, हमने बताया था कि अगर ऊर्जा प्राप्त करनी है तो ये काम आएगा। कार्बोहाइड्रेट पहले ग्लूकोज में फिर ग्लाइकोजन बदलता है, उसी प्रकार प्रोटीन पहले पेप्टोन से फिर अमीनो अम्ल बदलता है, फैट लिपिड पहले फैटी एसिड फिर ग्लिसरॉल बदलता है। अगर ऊर्जा प्राप्त करना है तो इससे ऊर्जा प्राप्त होता है, और स्टोर करके रखना है तो इस फॉर्म में स्टोर किया जाता है। ऊर्जा प्राप्त करना है तो ग्लूकोज के फॉर्म में, पेप्टोन्स फॉर्म में, फैटी एसिड के फॉर्म में ऊर्जा प्राप्त किया जाता है। तो हमें क्या करना है, ऊर्जा प्राप्त करना है। तो अवशोषण में क्या होता है, ऊर्जा प्राप्त करना है। ऊर्जा प्राप्त कैसे किया जाएगा, हम भोजन क्यों खाते हैं, ऊर्जा प्राप्त करने के लिए। सांस क्यों लेते हैं, ऊर्जा प्राप्त करने के लिए, क्योंकि भोजन खाते हैं हमें ग्लूकोज मिलता है, ग्लूकोज और अभी जो दिखाए वो सब मिलता है, ग्लूकोज मिलता है। इधर से ऑक्सीजन आती है, जब हम सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन आती है और इसका ऑक्सीकरण करते हैं, यानी ग्लूकोज को जलाया जाता है और हमें ऊर्जा यहाँ मिलती है, और अड़तीस एटीपी की ऊर्जा मिलती है। हमने श्वसन तंत्र में इस बात को पढ़ चुके हैं, तो अड़तीस एटीपी की ऊर्जा मिल जाती है। तो ऊर्जा प्राप्त करने के लिए ये सब क्रिया होता है, भोजन खाते हैं और सांस लेते हैं।
तो भोजन तो खा लिए हम लोग, भोजन का पाचन भी करा दिए, ग्लूकोज बन गया है, लेकिन ग्लूकोज को अन्य कोशिकाओं तक पहुंचाया जाएगा तभी तो सभी कोशिकाओं तक ऑक्सीकरण होगा। ग्लूकोज को भी पहुंचाया जाएगा, ऑक्सीजन को भी पहुंचाया जाएगा, तभी ऑक्सीकरण होगा और ग्लूकोज जलेगा और ऊर्जा प्राप्त मिलेगी अड़तीस एटीपी जो हमें। तो ये जो ग्लूकोज पचा हुआ भोजन है उसको सभी कोशिकाओं तक पहुंचा देना ही अवशोषण कहलाता है, और कुछ अवशोषण है नहीं, सीधी सीधी ये समझ लीजिए। मुख गुहा में जल, ग्लूकोज एवं कुछ दवाओं जैसे ट्राइनाइट्रोग्लिसरीन, सर्विमाइड आदि का अवशोषण होता है। आमाशय में ग्लूकोज, खनिज लवण एवं एल्कोहल का अवशोषण होता है। छोटी आंत की लंबाई अधिक एवं व्यास कम होने तथा रसांकुर विल्ली के कारण पृष्ठीय क्षेत्रफल में वृद्धि होने से भोजन का सर्वाधिक अवशोषण होता है। विल्ली होती है, विल्ली का मतलब कैट नहीं है, इसे इस प्रकार से छोटी आंत इस प्रकार से बढ़नी होती है ना, तो इसे इनसे क्या होता है, क्षेत्रफल बढ़ जाता है ना, तो क्षेत्रफल बढ़ जाता है तो अवशोषण ज्यादा होता है। ग्लूकोज अमीनो अम्ल रसांकुर से इनका अवशोषण होता है, ग्लूकोज का और अमीनो अम्ल का, और वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल का अवशोषण लसिका कोशिकाओं से अवशोषण इनका होता है। तो थोड़ा सा इनको ध्यान देंगे, इस बात को यहाँ पर ध्यान देने की जरूरत है, बाकी चीज़ तो आपको समझ में आ गया होगा, लेकिन यहाँ ध्यान देंगे ग्लूकोज और अमीनो अम्ल रसांकुर द्वारा इनका अवशोषण होता है और वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल लसिका कोशिकाओं द्वारा अवशोषण होता है। अब नेक्स्ट है, बड़ी आंत में जल एवं खनिज लवण तथा कुछ दवाओं का अवशोषण होता है। सर्वाधिक अवशोषण जल होता है, यानी कि बड़ी आंत में सर्वाधिक अवशोषण किसका होता है, जल का ही होता है। उसके बाद होता है स्वांगीकरण। अवशोषण के बाद स्टेप आता है स्वांगीकरण। भोजन <clears throat> ग्रहण किए, भोजन पच गया, वो उसके बाद अवशोषण हुआ उसका, उसके बाद स्वांगीकरण होगा। स्वांगीकरण में क्या होगा, कोशिकाओं द्वारा सरल पोषक पदार्थों का उपयोग कर लेने के बाद शेष बचे पोषक पदार्थों को पुनः जटिल पोषक पदार्थों में परिवर्तित कर ग्लाइकोजन के रूप में संग्रहित किया जाता है, इसे स्वांगीकरण कहते हैं। यानी कि <clears throat> हमने ग्लूकोज के रूप में ऊर्जा तो प्राप्त कर लिया कोशिकाओं तक पहुंचाकर, लेकिन उसे स्टोर करके रखना भी तो है ना, तो स्टोर करके रखना है तो क्या करेंगे, ग्लाइकोजन के रूप में लाएंगे तभी इसको रख पाएंगे। कई बार बता चुका हूं कि ग्लूको ऊर्जा प्राप्त करने के लिए कौन आएगा और रखने के लिए, स्टोर करने के लिए कौन आएगा। तो स्टोर करके रखना है तो ग्लाइकोजन के रूप में रखना है, तो इसीलिए कह रहा है सरल पोषक पदार्थों का उपयोग कर लेने के बाद इसे जटिल पोषक पदार्थों में पुनः उल्टा कर देना, यानी कि ग्लूकोज से ग्लाइकोजन बना देंगे। क्यों? क्योंकि स्टोर करके रखना है, तो ग्लाइकोजन में बना देना है, स्वांगीकरण कहलाता है। स्टोर करके रखने की फार्म में रख देना, कर देना है स्वांगीकरण, यानी कि जिससे जितने से ऊर्जा प्राप्त कर लिए हम उतने तो ठीक है, जिससे नहीं प्राप्त किए उसको स्टोर करके रखेंगे, और स्टोर करके रखेंगे तो किसमें प्राप्त ले जाएंगे, थर्ड वाला स्टेप में, यानी कि कार्बोहाइड्रेट को पहले वो कार्बोहाइड्रेट को लेकर आए ग्लाइकोजन में ले जाएंगे। इस प्रकार से वसीय अम्ल, ग्लिसरॉल व ग्लूकोज।
इसका यकृत द्वारा ग्लाइकोजेनेसिस किया जाता है। ग्लाइकोजेनेसिस का मतलब ग्लाइकोजेनेसिस, ग्लाइकोजेनेसिस का मतलब कि ग्लाइकोजन का निर्माण, हमने बताया ना, जेनेसिस का मतलब था निर्माण करना, ग्लाइकोजन का निर्माण। ग्लाइकोजन का निर्माण क्यों? क्योंकि स्टोर करके रखना है तो ग्लाइकोजन का ही निर्माण होगा। तो वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल तथा ग्लूकोज का ग्लाइकोजेनेसिस किया जाता है। कौन करता है? यकृत करता है, ताकि स्टोर करके रखा जा सके। विनियमनीकरण हमने बताया था, यकृत द्वारा विनियमन किया जाता है। अमीनो अम्ल का विनियमीकरण किया जाता है, जिससे सी एच ओ युक्त पदार्थ बनता है। सी एच ओ युक्त पदार्थ का मतलब कि C H O, C six H बारह ओ सिक्स, इस प्रकार से होता है ना। ये ग्लूकोज का है, इसी प्रकार से और भी होते हैं। तो सी एच ओ युक्त पदार्थ इसे बोलते हैं, सी एच ओ युक्त पदार्थ। उसके बाद अगला स्टेज आता है स्वांगीकरण के बाद स्टेप आता है मल त्याग। मल त्याग में क्या होता है? कुछ नहीं होता है। जो आहार नाल में अपचित भोज्य पदार्थों को मल के रूप में गुदा के द्वारा शरीर से बाहर कर दिया जाता है और मल में पिलापन यूरोक्रोम के कारण होता है। कई बार बता चुका हूँ। आज का ये टॉपिक खत्म होता है। अगर Video अच्छी लगे तो तो शेयर कर दीजिए सभी लोगों को और लाइक कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो आपने कर लीजिए और थोड़ा कमेंट वमेंट कर दीजिए। धन्यवाद।